Amazing platform of Physics Wallah, one stop solution for all CUET aspirants called CUET Wallah. I am your general test mentor Varun Goel sir. Students, आज हम लोग Safal 2.0 में एक नए लेक्चर के साथ बहुत ही शानदार जो चैप्टर है उसको डिस्कस कर रहे हैं। Percentage का लेक्चर वन आ गया है आप सभी के सामने, आज लेक्चर टू करेंगे हम लोग। Percentage जैसे कि मैंने लेक्चर वन में आपको समझाया था कि आपकी पूरी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर एक बहुत ही ज्यादा अहम हिस्सा प्ले करता है। इसी वजह से हम लोग स्लोली एंड स्टेडली अपने जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं Percentage के अंदर उनको डिस्कस कर रहे हैं और आज भी करेंगे। जिन भी स्टूडेंट्स ने ना फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा Percentage का, मेरी हर एक बच्चे से हाथ जोड़ के दरख्वास्त यही है कि आप लोग लेक्चर वन जरूर से जरूर देख के आएंगे, तभी आपको इस वाले सेशन का लुत्फ उठाने में मजा आएगा। तो यहां पे हम Percentage का सेकंड पार्ट करेंगे। बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा है पार्ट वन के अंदर, हमने पूरे बेसिक्स क्लियर करे हैं। Fraction to percentage, percentage to fraction किस तरीके से होता है वो करा है। अपनी कैलकुलेशंस को आप कितनी जल्दी कर सकते हो, कोई भी एक नंबर दे रखा है, चाहे पॉइंट्स में दे रखा हो चाहे फ्रैक्शंस में दे रखा हो, उनको कैलकुलेट कितने आराम से कर सकते हो, वो सारी की सारी चीजें हमने सेशन वन के अंदर खत्म कर दी हैं। वैसे तो हमारा Safal 2.0 का फोर्थ लेक्चर है, लेकिन Percentage का सेकंड लेक्चर है। तो बिना किसी देरी से मैं आप सभी के सामने एक क्वेश्चन यहाँ पे लेके आया हूं, पूरे के पूरे हम डिस्कस करेंगे। आपको हर एक चीज यहाँ पे टाइप वाइज पढ़ाई जा रही है सबसे अच्छी तरीके से, और हर एक चीज का ना जो पुर्जे हैं वो खोल के समझाए जा रहे हैं, क्योंकि मुझे पता है as a class twelfth students बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ना टेंथ के बाद Mathematics छोड़ दी थी। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो साइंस के हैं, कॉमर्स के हैं, आर्ट्स के हैं, तो हर एक बच्चे का कैलिबर अलग-अलग होता है, समझने की क्षमता अलग-अलग होती है। तो इसी वजह से मैंने कहा है आपको कि हर एक चीज की यहाँ पे पुर्जे खोल के पढ़ाई हो रही है, पूरा ऑपरेशन कराया जा रहा है आप सभी के सामने, प्रोवाइडेड अगर आप लोग रोज आके डेली आके यहाँ पे पढ़ाई करेंगे और अपने, आ, आपको रिवाइज कराएंगे इन चैप्टर्स को, तो तभी आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। चलिए शुरू करते हैं वाले क्वेश्चन के साथ। तो देखो क्वेश्चन देखो कितना प्यारा है आप सभी के सामने। क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है, if the length of rectangle is increased by 12% and the breadth is decreased by 8%, then the effective, uh, then the net effect on the area is how much? यदि एक आयत की लंबाई में 12% की वृद्धि हो और चौड़ाई में 8% की कमी हो जाती है तो क्षेत्रफल पर शुद्ध प्रभाव क्या है? तो अगर आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूं तो आपके पास देखो एक क्या बनता है, एक रेक्टेंगल बनाएगा, बनाता हूं एक ऐसा, वाइट में नहीं बनेगा क्या? एक सेकंड है ना, वाइट में बनाता हूं। देखो एक रेक्टेंगल जो होता है, रेक्टेंगल का आई होप सभी को फॉर्मूला पता होगा। रेक्टेंगल ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है बताइएगा? रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है आपका? लेंथ इनटू ब्रेथ, है ना। रेक्टेंगल क्या होती है आपकी? लेंथ इनटू ब्रेथ। तो इस वाली चीज को हमने मान लिया लेंथ, यहां से यहां तक हमने मान लिया लेंथ, और इसको मान लिया मैंने breadth. Area of the rectangle क्या कहता है आपको? Area area of the rectangle कहता है लेंथ इनटू ब्रेथ, ठीक है। तो यहां पे हमने लेट कर लिया length of the rectangle is equals to 200 centimetres और ब्रेथ को मैंने लेट कर लिया कितना? 100 सेंटीमीटर्स। तो according to this area of the rectangle क्या हो जाएगा? एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या हो जाएगा? आप कहेंगे सर लेंथ इनटू ब्रेथ, तो 200 इंटू का 100 इज इक्वल्स टू कितनी वैल्यू हो गई? 20,000, ठीक है जी, इज इक्वल्स टू 20,000 आपके सामने आ गई है एरिया ऑफ द रेक्टेंगल। लेकिन अब क्वेश्चन में क्या कहा गया कि आपकी लेंथ को इंक्रीज किया गया 12% से और ब्रेथ को डिक्रीज किया गया 8% से। लेंथ को इंक्रीज करा गया 12% से और डिक्रीज किया गया 8% से। तो अब मुझे बताइएगा कि आपकी न्यू लेंथ क्या हो जाएगी? आपकी न्यू लेंथ क्या हो जाएगी? अगर आप 200 को 12% से इंक्रीज करेंगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारे सामने? 240, 225 सॉरी, ठीक है, 225। अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज पहला वाला लेक्चर देख के आना, ये 224 कैसे लिख दिया मैंने। तो क्या करेंगे इसे, ट्वेल्व परसेंट ऑफ 200, ये तो इंक्रीज होगी प्लस 200, है ना। तो 12 को ऐसे इंटू 200, 0 से 0 कटेगा, प्लस 200 है तो 224, 224 ये वाली वैल्यू हो जाएगी आपकी, ठीक है। न्यू लेंथ हो जाएगी 224 सेंटीमीटर्स और न्यू ब्रेथ हो जाएगी तुम्हारी, न्यू ब्रेथ हो जाएगी तुम्हारे सामने कितनी, यहां पे 800 थी लेकिन ये 8% से डिक्रीज हुई है, तो इसी तरीके से 8% ऑफ 100 माइनस 100 होगा इस बार, 100 माइनस 8% ऑफ 100, राइट। तो ये न्यू लेंथ हो जाएगी तुम्हारी 92, ठीक हो गया। तो अब न्यू लेंथ कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चों, न्यू लेंथ हो जाएगी तुम्हारी 224 इंटू का 92। न्यू लेंथ हो गई तुम्हारी 224 इंटू का 92, ठीक है। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करके देखते हैं कितनी वैल्यू आएगी, 224 इंटू 92, तो नाइन फोर ज़ा एट, टू ज़ा फोर, टू ज़ा फोर, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन टू ज़ा एटीन और तीन इक्कीस, है ना, और नाइन टू ज़ा एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, तो ये आठ आएगा, ये दस आएगा, चार दो छः जीरो दो, two zero six zero eight, two zero six zero eight. ये न्यू लेंथ नहीं है, न्यू एरिया है ये, two zero six zero eight, new area two zero six zero eight, बीस हजार छह सौ आठ। तो अब कंपेयर करना बताना, ये न्यू लेंथ न्यू एरिया कितना है तुम्हारा बीस हजार, लेकिन न्यू एरिया यहाँ पे कितना दे रखा है बीस हजार छह सौ आठ। तो इन दोनों में एरिया का डिफरेंस कितना आ रहा है, या फिर मैं बोलूंगा एरिया आपसे आपका इंक्रीज कितने से हुआ है, आप बोलोगे सर जी 608 से इंक्रीज हुआ एरिया। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, net percentage growth, percentage growth या डिक्रीज कितनी है। तो ऑब्वियसली अगर आपका एरिया पुराना वाला 20,000 है लेकिन न्यू वाला आ रहा है 20,608, तो आपका एरिया डिक्रीज तो नहीं हुआ, इंक्रीज हुआ है। कितने परसेंट से इंक्रीज हुआ है, तो आप क्या करोगे 608 डिवाइडेड बाय पुराना वाला इंटू हंड्रेड, तो ये जीरो से जीरो कटेगा, ठीक है। तो टू से काटेंगे, टू थ्री जा टू जीरो फोर और डिवाइडेड बाय जीरो जीरो, तो three point zero four percent increase, zero point three four percent increase. तो ये आंसर आ गया आपका zero point three four percent increase. क्या सभी बच्चों को क्लैरिटी आई है? बोलो आया ना, बोल दो एक बार, सारे के सारे बच्चों को क्लियर है, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां तक है ना, क्लियर हो गई चीज। अब मैं यहां पे कहता हूं आपको कि जैसे कि एग्जामिनेशन के अंदर क्या हमारे पास यही तरीका है करने का, एग्जामिनेशन के अंदर क्या यही तरीका है हमारे पास? नहीं जी, जब एग्जामिनेशन के अंदर हमारे पास ये तरीका नहीं है, हमारे को किस तरीके से करना है समझने की कोशिश करना आप कि जब भी हमारे पास ना <coughs> परसेंटेज ग्रोथ हो, ठीक है, परसेंटेज ग्रोथ हो या फिर डिक्रीज हो या कुछ भी हो, ठीक है, वो डिपेंड करेगा किस तरीके से वो करे, किन दो चीजों पे कर सकते हो आप, वो कर सकते हो आप सक्सेसिव परसेंटेज ग्रोथ या फिर सक्सेसिव परसेंटेज डिक्रीज से। क्या है सक्सेसिव, सबको समझाऊंगा तुम्हारे सामने, सबको समझाऊंगा।
पहले सक्सेसिव परसेंटेज का फॉर्मूला आपने कभी ना कभी, कभी किसी क्लास में जरूर पढ़ा होगा, वो ये होता है तुम्हारा A plus B plus A B upon hundred, A plus B plus A B upon hundred, right. तो यहाँ पे आप समझो कि जो आपका पुराना एरिया आ रहा है, ओल्ड एरिया आ रहा है ना, जो पुराना एरिया आ रहा है वो कर क्या रहा है तुम्हारा, लेंथ इंटू ब्रेथ कर रहा है, लेंथ को ब्रेथ से मल्टीप्लाई करा रहा है, ठीक है। और न्यू एरिया के लिए भी आप लेंथ इंटू ब्रेथ कर रहे हो, फॉर्मूला तो अनचेंज है ना, चाहे तुम छोटे से छोटा इस दुनिया का सबसे छोटा, अ, रेक्टेंगल बना लो, है ना, उसका भी एरिया निकालने के लिए तुम्हारे पास एक ही फॉर्मूला है, वो क्या है, लेंथ इंटू ब्रेथ। और चाहे बड़े से बड़ा आप रेक्टेंगल बना लो, लेकिन उसका एरिया बनाने के लिए आपके पास एक ही फॉर्मूला है, वो ये है लेंथ इंटू ब्रेथ, कोई और फॉर्मूला नहीं है। करते क्या है कि लेंथ की वैल्यू अलग, एल की वैल्यू अलग हो सकती है, बी की वैल्यू अलग हो सकती है, उसके ऊपर डिपेंड करेंगे आंसर्स। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस कर रहे हैं, यहाँ पे 200 वैल्यू थी, यहाँ पे 224 वैल्यू थी, यहाँ पे 100 वैल्यू थी और यहाँ पे थी 92 वैल्यू। अब यहाँ पे अगर आप नोटिस करें तो हम लोगों ने करा क्या, 200 वैल्यू और 100 वैल्यू का जो रियल वैल्यू आई थी उसको मल्टीप्लाई किया और twenty two twenty four into ninety two इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और जो रिजल्ट आया इन दोनों का, और जो रिजल्ट आया उसका डिफरेंस निकाला हमने, दोनों को डिफरेंस निकाले और जो रियल वैल्यू थी उससे हमने उसे कैलकुलेट कर दिया। अब मैं क्या कहता हूं ना, हमारे पास एग्जामिनेशन में ना टाइम नहीं होता फालतू का, हमारे पास एग्जामिनेशन में क्या होता है, टाइम नहीं होता फालतू का। तो इसी वजह से जो हमारे को ना, मैंने जैसे एवरेज के अंदर आपको डेविएशन सिखाया था ना कि जो चीज डेविएशन डेविएट कर रही है, जो मतलब एक रियल वैल्यू थी, जो एक एवरेज थी, उससे कम या फिर उससे ज्यादा जो हो रही थी उसको हम कैलकुलेट कर रहे थे, है ना। या करने के लिए तो हमारे पास पूरा का पूरा टोटल वैल्यूज है कि सारी की सारी वैल्यू जो गिवन वैल्यूज हैं उनको हम कैलकुलेट करने लगे, लेकिन उसमें टाइम बहुत कंज्यूम होता है, उसमें कैलकुलेशन बहुत ज्यादा हो जाती हैं। लेकिन इट्स बेटर कि हम लोग ना क्या करें कि उससे जो हमारे पास क्वेश्चन के अंदर का जो आंसर है, वो जो डिफरेंस ला रहा है, जो डेविएशन ला रहा है, उसको ही हम कैलकुलेट करें। तो वो ही चीज हम इसके अंदर पढ़ेंगे। हमारे को यहाँ पे भी मल्टीप्लीकेशन करनी है, हमें यहाँ पे दो-, दोनों केसेस में मल्टीप्लीकेशन ही करनी है। तो अब हम क्या करेंगे इसमें कि परसेंटेज ग्रोथ कितनी हो रही है बस वो देखेंगे हम, परसेंटेज ग्रोथ या डिक्रीज कितनी हो रही है। आपने क्या कह दिया सर कि लेंथ आपकी इंक्रीज हो रही थी 12% से, और ब्रेथ आपकी इंक्रीज हो रही थी एट परसेंट, डिक्रीज हो रही थी एट परसेंट से। अब मेरा सबसे पहला सवाल आप सभी से ये है कि जैसे कि मैंने ओल्ड लेंथ आपकी 200 मानी और ब्रेथ 100 मानी, तो इसके अकॉर्डिंगली मेरी न्यू लेंथ और न्यू ब्रेथ आएगी। बोलो हाँ या ना? न्यू लेंथ और न्यू ब्रेथ आएगी, क्योंकि 200 को मैं 12 परसेंट से इंक्रीज करूँगा और 100 को मैं 8 परसेंट से डिक्रीज करूँगा, तो यहाँ पे वैल्यू किसके ऊपर डिपेंडेंट है? जो हम वैल्यू इनिशियल वैल्यू लेट कर रहे हैं, जो हम इनिशियल वैल्यू लेट कर रहे हैं। तो मुझे एक चीज बताइएगा, तो मुझे एक चीज बताइएगा कि क्या, कि क्या हमारे पास ये जो लेंथ है और ब्रेथ है ये रिस्ट्रिक्टेड है क्या? मैं इसकी वैल्यू 10 भी तो लिख सकता हूँ, ब्रेथ की वैल्यू मैं 5 भी तो लिख सकता हूँ, और यहाँ पे जो 10 को 12 परसेंट से इंक्रीज करके वैल्यू आएगी और 5 परसेंट से डिक्रीज करके जो वैल्यू आएगी ना, आप मेरा विश्वास माने, बिल्कुल सच्ची सच्ची बता रहा हूँ, कसम खा के बता रहा हूँ, जिसकी आप बोलेंगे कसम उसकी कसम खा लूँगा मैं, लेकिन मैं सच्ची सच्ची बताऊँगा आपको, झूठ नहीं बोल रहा, एक परसेंट भी जो यहाँ से भी आंसर आएगा ना और जो यहाँ से भी आंसर आ रहा है, वो उन दोनों केसेस में आपके पास 3.08% ग्रोथ ही आएगी। विश्वास नहीं होता, वैसे तो मैं सच सच बता रहा हूँ, लेकिन विश्वास नहीं होता ना तो आप लोग क्या कर सकते हो कि आप लोग अपने एंड से भी जाके, अपने मन से भी उसको जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। कोई भी वैल्यू जो मन है उस वैल्यू को आप पुट करो, ठीक है। एल की वैल्यू 10 रखनी है 10 रखो, बी रख, बी की वैल्यू 5 रखनी है 5 रखो, एल की वैल्यू 1 लाख रुपए रखनी है उसके रखो, ब्रेथ की वैल्यू पाँच, पाँच, पचास हजार रखनी है वो रखो, जो मन है वो रखो, लेकिन आपका आंसर 3.08 ही आने वाला है, ठीक है। करके देख लेना एक बार तसल्ली से, ठीक है। अब जो मैं कह रहा हूं ना, इसमें आंसर आ क्यों रहा है? वैल्यूज तो हमारे हमने लेट करी, ये जो केम है ना, जो परसेंटेज इंक्रीज और डिक्रीज, इसकी वजह से आ रहा है। तो इट्स बेटर कि मैं डायरेक्टली ना इनको ही कैलकुलेट, इनको ही ऑपरेट करूं, डायरेक्टली मैं इनको ही ऑपरेट करूं। तो बस A plus B plus A plus B plus A B into hundred, A plus B plus A B into hundred, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी है, ये इंक्रीज हो रही थी तो प्लस की वैल्यू, ये डिक्रीज हो रही है तो माइनस की वैल्यू, और माइनस इंटू प्लस की वैल्यू कितनी होती है, माइनस होती है, अपॉन हंड्रेड, ठीक है। इस वाले फॉर्मूले में मैंने पुट कर दिया, तो ए ट्वेल्व माइनस एट फोर आ गई वैल्यू, ठीक है जी, और ये माइनस का पॉइंट नाइन सिक्स वैल्यू आ गई। तो अगर आप देखेंगे तो आ, कितनी वैल्यू आ रही है तुम्हारी, थ्री पॉइंट जीरो एट ही वैल्यू आएगी, राइट, three point zero eight percent ही वैल्यू आ रही है। क्या आप सभी को क्वेश्चन समझ में आ रहा है? बोलो हाँ या ना, बोलिएगा जल्दी से एक बार। थ्री पॉइंट जीरो एट वैल्यू आएगी, बोलो हाँ या ना, बताओ, बोलो बोलो बोलो। थ्री पॉइंट जीरो एट वैल्यू आ रही है, जीरो पॉइंट फोर आएगी, सॉरी जीरो फोर वैल्यू आएगी।
जीरो फोर वैल्यू आएगी, थ्री पॉइंट जीरो फोर। और यहाँ पे भी हमारे पास ये जीरो फोर ही है, ठीक है, मेरे से बाय मिस्टेक हो गई कुछ, ठीक है, नहीं तो यहाँ पे थ्री पॉइंट जीरो फोर ही आंसर आ रहा है अगर आप देखेंगे तो। क्लियर हो गया? क्या आप सभी को समझ में आया कि हम ना अब देखो सेकंड चैप्टर हमारा चलने लग गया, सेकंड चैप्टर के सेकंड लेक्चर पे हम लोग, आप लोग अगर एक चीज नोटिस करेंगे जो मैंने आपको बताई थी बात, वो ये बताई थी कि मैं आपके लिए क्वांट बिल्कुल ईजी कर दूंगा। किस तरीके से ईजी करनी है, मेरे को ना अननेसेसरी की कैलकुलेशंस नहीं करनी, ठीक है। देखा जाए तो ये अननेसेसरी की कैलकुलेशन ही है, दो दो सौ, सौ और दो सौ चौबीस इंटू नाइनटी टू। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे भी तो होंगे कि वो लेंथ को ही सौ मान लेंगे, ठीक है, लेंथ को ही सौ मान लेंगे और ब्रेथ को पचास मान लेंगे, तो पचास का आठ परसेंट डिक्रीज करना आप ओरली नहीं कर सकते, ठीक है। लेट करने के लिए भी आपको ना थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत होगी कि आप सबसे अच्छे लेट करना शुरू करें कि जिसमें उसमें कैलकुलेशन में भी दिक्कत ना हो। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूं कि लेट करने से अच्छा बेटर ऑप्शन यही है आपके पास कि मैंने आपको बता दिया है इस वाले केस में हो क्या रहा है, ठीक है ना, इस वाले केस में हो क्या रहा है कि जो चीजें डेविएट कर रही हैं, जो चीजें चेंज हो रही हैं, उसी चीजों की, उसी चीजों को हम कैलकुलेट करेंगे और आंसर ले आएंगे, ठीक है ना, उसी चीजों को कैलकुलेट करेंगे और आंसर ले आएंगे। तो यहां से आप कर सकते हो, जब भी हमारे पास परसेंटेज ग्रोथ हो, परसेंटेज डिक्रीज हो, तो यहाँ पे आंसर आ सकता है। अब इस वाले केस के अंदर ये मैं कह देता हूं, लेंथ अगर मेरी ट्वेल्व परसेंट से इंक्रीज हो रही थी, ब्रेथ मेरी, ये एग्जाम्पल है, है ना, एग्जाम्पल है, लेंथ मेरी ट्वेल्व परसेंट से इंक्रीज हो रही थी और ब्रेथ भी मेरी टेन एट परसेंट से इंक्रीज हो रही थी, तो अब बताना आंसर क्या होगा, twelve plus eight plus twelve into eight. I hope अब तो समझ में आ गई ना कि twelve minus eight minus plus into minus minus होता है, तो इसलिए वजह से माइनस आया था यहाँ पे, यहाँ पे तो दोनों में प्लस ही है तो डिवाइड बाय हंड्रेड, तो ये वाली वैल्यू कितनी हो गई तुम्हारे पास, बीस हो गई plus point nine six, point nine six, तो ट्वेंटी पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट का ग्रोथ होता, ट्वेंटी पॉइंट नाइन सिक्स का ग्रोथ होता। वेयर एज अब मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूं तुम्हारे सामने, वो क्या होगी बच्चों कि एग्जांपल नंबर टू है ये कि लेंथ आपकी डिक्रीज हो रही होती ट्वेल्व परसेंट से और ब्रेथ आपकी इंक्रीज हो रही होती एट परसेंट से, तो बस आपका, आपके पास तो पता ही है ये, ये यहाँ पे माइनस का ट्वेल्व प्लस का एट, लेकिन माइनस इंटू प्लस क्या देता है, माइनस देता है, ट्वेल्व इंटू एट अपॉन हंड्रेड, ठीक है जी। यहाँ पे कितना माइनस का फोर आ जाएगा और ये माइनस का नाइन्टी सिक्स था तो माइनस का पॉइंट नाइन सिक्स, तो माइनस का फोर पॉइंट नाइन सिक्स वैल्यू आ जाती है। तो अब एरिया आपका फोर पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट से डिक्रीज हो रहा होता, ठीक है। एग्जैक्ट एरिया नहीं मांगा है उसने, तो इसी वजह से हमारे को सिर्फ और सिर्फ परसेंटेज लगानी थी। I hope हर एक बच्चे को क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा डिस्कस कर लिया हमने इस क्वेश्चन को, छोटा सा क्वेश्चन था ये बस। अब आ जाओ इस वाले क्वेश्चन में, the length and the breadth of the rectangle are made to increase and decrease respectively by eight percent and ten percent, same he question है वो। अब बताओ इस वाले क्वेश्चन को अगर तुम इस वाले तरीके से बताओ जो मैंने अभी आपको बताया, है ना, मेंटोस जिंदगी जो हमारी चल रही है उस तरीके से अगर मैं बता रहा हूं, आपका क्या है, लेंथ क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और ब्रेथ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। ठीक है, हिंदी में पढ़ देता हूं। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई को क्रमशः आठ परसेंट और दस परसेंट से बढ़ाने और घटाने के लिए बनाया जाता है। इसके क्षेत्रफल में कमी का प्रतिशत क्या है? इसके क्षेत्रफल में कमी का प्रतिशत क्या है? तो बताओ, मेंटोस जिंदगी में हालत खराब कर दोगे सवाल की, खट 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 आंसर लगाओगे। आप बोलोगे सर जी आपकी लेंथ इंक्रीज हो रही है एट परसेंट से और ब्रेथ आपकी डिक्रीज होने लग रही है कितने से, आपकी ब्रेथ डिक्रीज होने लग रही है टेन परसेंट से। तो बस eight minus ten minus eight into ten upon hundred, ठीक है जी, minus eight into ten upon hundred. तो एट में से माइनस टेन हुआ, कितना हो गया प्यारे बच्चों, माइनस का टू बोलोगे आप। अब माइनस का, माइनस का आएगा ये, है ना, माइनस का पॉइंट एट, माइनस का पॉइंट एट, तो माइनस का यहाँ पे था, माइनस का पॉइंट एट है, तो माइनस का टू पॉइंट एट, माइनस का टू पॉइंट एट, राइट, माइनस का two point eight is the right answer, minus का two point eight is the right answer. तो बस टू पॉइंट एट से डिक्रीज हो रही है, माइनस का साइन रिप्रेजेंट करता है डिक्रीज का। अब वही है केस यार, जिस बच्चे को समझना नहीं है, जिस बच्चे को समझ नहीं आई है, वो प्यारा प्यारा सा सुंदर सुंदर सा एक बनाएगा क्या, रेक्टेंगल, बहुत मेहनत करेगा बेचारा, ठीक है। ये लेंथ निकालेगा, ये ब्रेथ निकालेगा, लेंथ को बहुत सुंदर हैंड राइटिंग में लिखेगा, लेट से सौ लिख देगा और इसको लेट, लेट कर देगा वो पचास। तो ओल्ड, ओल्ड एरिया निकालेगा क्या, एट सौ इंटू हंड्रेड, सौ इंटू हंड्रेड निकालेगा वो ओल्ड एरिया में, कितना निकालेगा, पांच हजार। अब वो बोलेगा सर जी न्यू लेंथ कितनी होगी मेरी, न्यू लेंथ देखेगा क्वेश्चन में आंखें उठा के, तो कहा गया है कि आठ परसेंट से आपकी लेंथ इंक्रीज हुई, हुई है, तो सौ को आठ परसेंट से इंक्रीज कर रहे हो तो एक सौ आठ आएगी वैल्यू। और न्यू ब्रेथ अगर पूछा जाए तो न्यू ब्रेथ की वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारी, न्यू ब्रेथ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन परसेंट से डिक्रीज है, ब्रेथ आपकी टेन परसेंट से डिक्रीज है, तो ओल्ड ब्रेथ थी तुम्हारी पचास और ट्वेल्व टेन परसेंट से डिक्रीज है, तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, fifty minus five forty five. ये तो मैं तब भी ओरली कर पा रहा हूं, है ना। बच्चे तो ना जो, जो बच्चा इसको इस तरीके से करेगा ना, वो हर एक स्टेप को लिख लिख के करेगा कि लेंथ मेरी आठ परसेंट से इंक्रीज हुई है तो हंड्रेड को आठ परसेंट से इंक्रीज किया गया, hundred plus eight percent of hundred तो एक सौ आठ, ठीक है। फिफ्टी पर जो ब्रेथ है उसको पांच परसेंट से डिक्रीज किया गया, fifty minus five percent of fifty, ठीक है। ये तो मैं तब भी ओरली कर रहा हूं, यहाँ पे कितना टाइम वेस्ट करेंगे बच्चे, ठीक है। तो अब करेंगे इन दोनों को मल्टीप्लाई, तो वो एक सौ आठ इंटू फोर्टी फाइव करेंगे तो यहाँ पे कितना आएगी फोर जीरो और ये पाँच आ जाएगी, ये आएगी तुम्हारी thirty two, sorry thirty two आएगी ना, है ना, ये आएगी थर्टी टू और फोर, तो ये जीरो है, ये छः है, ये आठ है, अड़तालीस साठ, four eight six zero, four eight six zero, मतलब कि न्यू एरिया आ गया तुम्हारा फोर एट सिक्स जीरो। आपका ओल्ड एरिया था पाँच हजार, अब न्यू एरिया आ गया फोर एट सिक्स जीरो। कितने से डिक्रीज हो रहा है, एक चालीस, वन फोर्टी, वन फोर्टी से डिक्रीज हो रहा है। कितने पे, पाँच सौ पे और पाँच हजार पे, सॉरी पाँच हजार पे इंटू हंड्रेड। इसको इससे काटेंगे, इसको इसका इससे काटेंगे, इससे इससे काटेंगे, ये फाइव से कट जाएगा तो आपकी वैल्यू आ जाएगी ये, ठीक है जी, टू पॉइंट एट। अब मुझे खुद दिल पे हाथ रख के बताना, सच्ची सच्ची बताना, देखो करने के लिए मैं इस क्वेश्चन को स्किप कर देता, ठीक है, मैंने मेंटोस जिंदगी बता दी, बता दी, क्योंकि लेकिन अभी क्लास स्टार्ट हुई है और मुझे पता है कि अभी बच्चों को ना सक्सेसिव, अ, परसेंटेज ग्रोथ और पर-, अ, सक्सेसिव परसेंटेज डिक्रीज में जो मैं बातचीत कर रहा हूँ वो बच्चे कंफर्टेबल नहीं है इतने, तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ आपको। लेकिन आप दिल पे हाथ रख के बताओ, क्योंकि मैंने प्रीवियस सेशंस के अंदर ना एक दो कमेंट्स पढ़े हैं, बच्चे क्या बोल रहे हैं, सर मेथड वन से तो हो जा रहा है लेकिन ना मेथड टू ना कंफ्यूजिंग है। ठीक है भैया, मेरे प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से बच्चों, ठीक है, तुम्हारे को मेथड वन तुम पिछले पाँच साल से छह साल से जब से तुम्हारी लाइफ में एवरेज इंट्रोड्यूस हुआ होगा फिर क्वांट इंट्रोड्यूस हुई होगी ना, वो तब से कर रहे हो तुम क्या। लेकिन तुम सच्ची सच्ची बताना, क्या एक मिनट के अंदर आंसर कर पाओगे वहां पे एग्जामिनेशन में? अगर तुम बहुत तुर्रम खां भी हो ना, मतलब तुम्हारे को टेबल्स याद है पचास तक, ठीक है, तुम्हारे को कैलकुलेशंस बिल्कुल दिमाग में चलती हैं तुम्हारी, है ना, क्वेश्चंस को देखते हो तुम, बहुत ही तुम्हारे को प्यार है नंबरों से, तब भी तुम घर में बैठ के ना वो लगभग लगभग पचास से साठ सेकंड में खत्म कर पा रहे होंगे, ठीक है। लेकिन ट्रस्ट करो मेरी बात, एक बड़ा भाई मान लो, अभी नहीं कर पा रहे हो ट्रस्ट, लेकिन थोड़े दिनों बाद करने लग जाओगे, जब एग्जामिनेशन आपका हो जाएगा, एग्जामिनेशन पास आ रहा होगा, वीडियोस देख रहे होंगे, तब तुम्हारे को और भरोसा हो रहा होगा मेरी बात पे, क्योंकि उस समय तक और टाइम हम गुजार चुके होंगे एक साथ, ठीक है। लेकिन अभी से भी मैं ट्रस्ट करवाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एग्जामिनेशन में ना भाई प्रेशर और ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, एग्जामिनेशन में प्रेशर और ज़्यादा हो जाता है, वहाँ पे दिमाग और कम काम करने लग जाता है अगर सही अप्रोच नहीं हो हमारे पास। देखो एग्जामिनेशन के जो स्टार्टिंग के पाँच मिनट होते हैं ना, पाँच से दस मिनट, मैं बोलूंगा बीस मिनट भी मान लो, चलो ठीक है, अगर तुमने ना उस समय ना सही पेस पकड़ ली ना एग्जामिनेशन की, ठीक है, बीस मिनट तो बहुत ज्यादा हो गया क्योंकि fifty percent of the time हो जाएगा वो, दस मिनट बोलूंगा मैं। अगर तुमने ना सही पेस पकड़ ली ना एग्जामिनेशन के अंदर पेपर को सॉल्व करने की, तो पूरा पेपर है बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, तुम्हारा पेपर अच्छा होगा। लेकिन ना तुमने स्टार्टिंग में पांच मिनट पे ही ना एक क्वेश्चन में तुमने लगाने लग गए डेढ़ मिनट दो मिनट, एक क्वेश्चन में लगाने लग गए डेढ़ मिनट दो मिनट, तो क्या होगा कि जितना टाइम आपका बीतने लगेगा वहां पे ना टाइमर चलता है, जैसे कि आपके पास साठ मिनट का पेपर होगा ना, तो आपका टाइमर ना इस तरीके से नहीं चलता वहां पे कि आपका जीरो एक मिनट हो गया, ठीक है, तो zero one zero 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 one zero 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 one ऐसे नहीं चलेगा आपका, ठीक है, फिर जीरो टू ऐसे नहीं चलेगा, फिर वो कितने पे आपका फिफ्टी नाइन मिनट्स पे नहीं रुकेगा वो, ऐसे नहीं चलता वहां पे टाइमर। आपका चलता है टाइमर इस तरीके से, आपका टाइमर चलता है इस तरीके से, fifty nine minutes fifty nine seconds, ठीक है, fifty nine minutes fifty eight seconds, fifty nine minutes six forty seconds and so on, मतलब कि घटते हुए में चलेगा। चालीस मिनट इकचालीस सेकंड बचे हैं तुम्हारे पास, तो आधी देर तक तो ना, बहुत देर तक तो बच्चों को समझ ही नहीं आएगा, लेकिन जब वो दिखाने लगेगा ना सिर्फ दस मिनट बचे हैं, सिर्फ बीस मिनट बचे हैं, सिर्फ पैंतीस मिनट बचे हैं बचे हैं, तब होने लगेगा पैनिक, तब होने लगेगा पैनिक, यार अभी यार मेरे तो दस ही क्वेश्चन हुए सॉल्व, मेरे तो चार पांच ही क्वेश्चन सॉल्व हुए, मेरे तो छह ही क्वेश्चन सॉल्व हुए, मेरे को तो पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, तब जाके दिक्कत हो जाएगी। इसी वजह से मैं कह रहा हूं, जो भी बच्चा ना बेचारा, मैं कहना चाहूंगा अभी आप लोगों को पता नहीं है पेपर का कंपटीशन कितना है, इसी वजह से आप बोल रहे हो कि सर हमसे पहली लेवल में सॉल्व हो रहा है क्वेश्चन, मतलब पहला वाला जो आप मेथड बता रहे हो, दूसरा वाला कंफ्यूजिंग है, पहला वाला ही बताया करो। मैं इस चीज का दावा दे रहा हूं, एक नया मेथड आपको इंट्रोड्यूस करने के बाद ना, जितनी बार मैं पहला मेथड भी आपके साथ करता रहता हूँ और नया मेथड जो मेंटोर जिंदगी वाले मेथड होते हैं ना वो भी करता रहता हूँ ना, वो आपको कहीं नहीं मिलने वाला। जनरली वैसे होना भी यही चाहिए, होता भी यही है कि एक बार आपको कंफर्टेबल किया एक क्वेश्चन के अंदर, फिर सेकंड थर्ड फोर्थ क्वेश्चन से आपके जो आ, सही अप्रोचेज हैं एग्जामिनेशन के लिए, उन क्वेश्चन से सॉल्व करना शुरू कर दो। लेकिन मुझे पता है हमारी जनता है क्लास ट्वेल्थ की, उनके बाद बोर्ड्स भी हैं, और वो बहुत सारे बच्चे ना मतलब मैथ्स से तो इतनी उत्पीड़ना झेली हुई है ना उन्होंने, तो उन लोगों को दिक्कत होती है। लेकिन मैं इसी वजह से कंफर्टेबल करने की कोशिश करता हूं तुम्हारे को, ठीक है। तो मेरी सच्ची में हाथ जोड़ के दरख्वास्त आप सभी से है, जो भी बच्चे सोचते हैं कि सर मैं फर्स्ट मेथड से ही कर लूंगा, अभी कर लो, लेकिन मैं आपको बोलूंगा स्लोली एंड स्टेडली शिफ्ट होने की कोशिश करो। अगर तुम ये माइंडसेट से बैठोगे ना कि यार फर्स्ट वाले से आ तो रहा है मेरा आंसर, फर्स्ट वाले से आ तो रहा है मेरा आंसर, तो वो माइंडसेट गलत है बच्चे, ठीक है। क्योंकि तुम्हारे को अल्टीमेटली इन क्वेश्चंस को इस तरीके से ना सॉल्व करके इस तरीके से सॉल्व करना चाहिए। यार अपने आप को अपग्रेड करो ना, जैसे कि तुम आ, अगर तुम किसी ट्यूशन में जाते हो, तुम कि, किसी स्कूल में जाते हो, किसी क्लास में जाते हो, तुम्हारा दोस्त ही है, मोहल्ले पड़ोस में खड़े हो तुम, अगर किसी दोस्त ने तुम्हारा अभी वो नोकिया का फोन चला रहा था, सैमसंग का बहुत ही बेसिक फोन चला रहा था, ओप्पो, वीवो, जो भी आपके लावा के फोन चला रहा था वो, लेकिन वो कल आते ही सार वो उसने दिखाया कि भैया देखो मेरे भैया ने, मेरे पापा ने देखो मुझे आईफोन 14 गिफ्ट किया है, है ना। तो तुम उस चीज से अट्रैक्ट होगे, उस चीज से अट्रैक्ट होंगे और बोलोगे कि यार मेरे पास भी होना चाहिए, मेरे पे भी अपग्रेडेड मेथड, मतलब अपग्रेडेड फोन होना चाहिए, अपग्रेडेड चीजें होनी चाहिए, है ना। उसने अच्छी शर्ट पहन के आया तो तुम भी सोचोगे कि अपग्रेडेड मेरे पे शर्ट होनी चाहिए, राइट। तो मुझे समझ नहीं आता कि तुम्हारे को गणित में क्या दिक्कत है। तुम्हारे को ये बताओ कि इस वाले में कितना दिमाग पे जोर पड़ रहा है, है? इस वाले में जितनी बार सवाल को सॉल्व करोगे उतनी बार दिमाग पे जोर पड़ेगा। वेयर एज इस मेथड में एक दो तीन बार करोगे अगर सॉल्व ना तो तब दिमाग पे जोर पड़ेगा, लेकिन एक बार करने लग जाओगे ना तो सोचो कितनी सी देर में हो जाएगा सवाल। बताओ, एक बार जब करने लग जाओगे तो कितनी सी देर में हो जाएगा सवाल, है कि नहीं है? गलत बोल रहा हूं तो मुझे बताइएगा, एक भी चीज गलत बोल रहा हूं तो मुझे बताइएगा, इन प्रैक्टिकल चीज बता रहा हूं तो वो भी मुझे बताइएगा, है ना। मुझे पता है इतने सालों बच्चों के साथ जुड़ के उनके बहुत ही करीब खुद से मैंने देखा है उनकी क्या मतलब सिचुएशन होती है, क्या मेंटल सेट, मेंटल सेट होता है, हर चीज देखी है। इसी वजह से मैं आपको कहना चाह रहा हूं आप लोगों को यहाँ पे शिफ्ट होना ही है। बच्चों जो भी बच्चे थे उन्होंने कमेंट्स करा है, हर एक बच्चे को मैं हाथ पकड़ के यहां से यहां तक लेके आऊंगा, प्रोवाइडेड तुम्हारा माइंडसेट होना चाहिए। अगर माइंडसेट नहीं है तो कुछ नहीं हो सकता, लेकिन हाँ ठीक है, जितनी दिक्कतें आएंगी, जितनी प्रॉब्लम्स आएंगी, मैं यहां से यहां लेके आऊंगा, लेकिन माइंडसेट तुम्हारा होना चाहिए, है ना। समझ में आ गई चीज, आगे बढ़े, कोई ज्यादा दिक्कत कोई परेशानी तो आई थिंक नहीं है। आ जाओ इस क्वेश्चन में। The radius of the circle is increased by 300%, radius increase हो गया, then its area increase by what percent. अच्छा अब एक चीज बताओ, एक सर्कल बनाया तुमने, है ना, एक सर्कल बनाया तुमने, और सर्कल का एरिया क्या होता है आपका, होता है पाई आर स्क्वायर। सर्कल का एरिया कितना होता है प्यारे बच्चों, आप बोलोगे सर जी पाई आर स्क्वायर होता है सर्कल का एरिया, है ना। तो ये यहाँ पे एक सर्कल है, यहाँ पे रेडियस है, ठीक है, ये रेडियस है। अब इसी के बाहर ना, मतलब इसी एरिया का ना इंक्रीज कर दिया ना, हाँ इंक्रीज हो गया है एक सर्कल, एक और वो ठीक हो गया, इंक्रीज हो गया है एक और, इंक्रीज हो गया एक सर्कल का एरिया, वो हो गया अब कितना, 300% इंक्रीज, ठीक हो गया।
वो हो गया 300 परसेंट से इंक्रीज। अब मुझे एक चीज बताओ कि जो अंदर वाला एरिया है, अंदर वाला जो सर्कल है, उसका एरिया क्या क्या हो गया तुम सर, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और जो बाहर वाला रेडियस है, जो बाहर वाला एरिया है, उसका अगर मैं निकालने के लिए कहूँगा और इसका रेडियस अगर आपको पता है आर है, तो आप कहोगे सर जी पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो area of the smaller circle अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहोगे सर पाई आर स्क्वायर, और area of the larger circle अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहोगे सर पाई आर स्क्वायर. अगर आप देखेंगे तो एरिया का सर्कल का, चाहे दुनिया का सबसे छोटा सर्कल ले लो चाहे दुनिया का सबसे बड़ा सर्कल ले लो, एरिया निकालने के लिए तो यही दो वैल्यूज हैं, यही एक ही तरीका है ना, यह एक ही तरीका है। बट लेकिन चीजें क्या चेंज होती हैं, सिर्फ आर चेंज होता है। चीजें क्या चेंज होती हैं, सिर्फ और सिर्फ आर चेंज होता है। तो क्यों ना क्यों मेरे को एक तो तरीका यह है कि मैं पहले इसका, पहले रेडियस को कुछ लेट कर लूं। लेट से मैंने मान लिया तीस है, सौ है, दस है, ठीक है, मैंने मान लिया दस है। अब देखो तीन सौ परसेंट के लिए ना बच्चा ना बौखला जाएगा, ये तीन सौ परसेंट ऑफ टेन, ठीक है, जीरो से जीरो कटेगा, ये कितनी वैल्यू आ जाएगी थर्टी प्लस टेन फोर्टी, तो ये आएगा तुम्हारे पास न्यू रेडियस आ जाएगा फोर्टी। तो अगर तुम एक चीज नोटिस करोगे तो पुराना वाला कितना है तुम्हारा टेन है, पाई आर स्क्वायर हंड्रेड पाई है कि नहीं, पाई आर स्क्वायर हंड्रेड पाई, और न्यू वाला रेडियस कितना है तुम्हारा चालीस है, तो चालीस इंटू चालीस सोलह सौ पाई। तो अब वैल्यू कितनी हुई तुम्हारी, इन दोनों के बीच के डिफरेंस आ रहा है तुम्हारा, ठीक है, सोलह सौ ही आएगी है ना, हाँ ठीक है। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है, पंद्रह सौ की वैल्यू, और परसेंटेज ग्रोथ कितनी होगी, पंद्रह सौ पाई अपॉन ओरिजिनल वाली वैल्यू इंटू हंड्रेड। पाई से पाई कटा, इससे ये कटा, पंद्रह सौ परसेंट, पंद्रह सौ परसेंट वैल्यू आ रही है, ठीक है जी, फिफ्टीन हंड्रेड परसेंट ग्रोथ। एक तो ये अप्रोच है आपकी, लेकिन मुझे एक चीज बताओ, इसमें चेंजेस क्या आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ रेडियस में चेंजेस आ रहे हैं। पाई की वैल्यू पहले वाले में भी सेम है, पाई की वैल्यू दूसरे वाले में भी सेम है, तभी तो इंस्टेड ऑफ जो भी वैल्यू थी मेरे को पता था इन दोनों की पाई कट जाएगी, इसी वजह से तो पाई की वैल्यू तक नहीं लिखी हमने, है कि नहीं, नहीं तो ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख देते हम, है ना। तो हमने उसकी वैल्यू तक नहीं लिखी क्योंकि मुझे पता है कि वो कट जानी है। तो क्यों ना हमारे पास कोई ऐसा तरीका होना चाहिए सक्सेसिव परसेंटेज ग्रोथ का जिसके अंदर हमारे पास आर भी है और आर भी है, दोनों इंक्रीज ही हो रहे हैं, ठीक है। तो कुछ भी नहीं करना था इसके अंदर, तुम्हारे पास percentage growth, successive percentage growth के अंदर कितने परसेंट से इंक्रीज हो रही है, 300% से इंक्रीज हो रही है रेडियस। लेकिन आपका जो फॉर्मूला है, फॉर्मूले के अंदर ना रेडियस ना अपने आप से दो बार मल्टीप्लाई होता है, अपने आप से दो बार मल्टीप्लाई होता है। स्क्वायर का तो मतलब यही है ना, जो वैल्यू है उसको ही उससे मल्टीप्लाई कर दो। टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है, मतलब कि टू को टू से मल्टीप्लाई करा। थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है, मतलब कि थ्री को थ्री से ही मल्टीप्लाई कर दिया। फोर का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटीन होता है, मतलब कि फोर को फोर से ही मल्टीप्लाई कर दिया। फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है, मतलब कि फाइव को फाइव से ही मल्टीप्लाई कर दिया। मतलब कि जो रियल वैल्यू है उसको उससे ही मल्टी, अपने आप से ही मल्टीप्लाई कर दो तो उसका मतलब स्क्वायर हो जाता है। तो वही केस इसके अंदर है, आर स्क्वायर हो रही है वैल्यू, है कि नहीं, आर स्क्वायर हो रही है, मतलब कि आर को अपने आप से ही मल्टीप्लाई करा दिया उसने, आर को अपने आप से ही मल्टीप्लाई करा दिया है, ठीक है। तो आपका मतलब कि पुराना वाला आर भी, ये अगर देखा जाए तो आर हमारा हंड्रेड है ना, आर हमारा हंड्रेड है, sorry small R, new R बनने के लिए ये वाला आर स्क्वायर में जो जाएगा, ये वाला सौ भी आपका तीन सौ परसेंट से इंक्रीज होके कितनी वैल्यू देगा, चार सौ देगा। और दूसरा वाला आर भी अपने आप को चार सौ देगा, है कि नहीं। तो इसी वजह से आपका सक्सेसिव परसेंटेज ग्रोथ हो जाएगी A plus B plus A B upon hundred, A plus B plus A B upon hundred, A plus B plus A B upon hundred, right. तो इसको करेंगे, ए की वैल्यू कितनी है पहले वाले परसेंटेज की, तीन सौ ही है, प्लस तीन सौ है ना, दोनों इंक्रीज ही हो रहे हैं, इंटू का तीन सौ इंटू तीन सौ, सॉरी ये इंटू नहीं आएगा, ये प्लस आएगा, ये तीन सौ प्लस तीन सौ प्लस तीन सौ इंटू तीन सौ अपॉन हंड्रेड, जीरो से जीरो कटेगा, ये वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी तुम्हारी, छह सौ आएगी, प्लस से थ्री इंटू नाइन नौ सौ, ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारी, पंद्रह सौ। तो पंद्रह सौ परसेंटेज ग्रोथ। क्या इस क्वेश्चन में कोई रॉकेट साइंस पढ़ा दी क्या मैंने? एक बार मुझे बता दो, क्या इस क्वेश्चन में कोई रॉकेट साइंस पढ़ा दी क्या मैंने? बता दो एक बार जल्दी। है कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अब बढ़े आगे, आ जाओ। अब सक्सेसिव का एक और क्वेश्चन है, अब इसको मैं डायरेक्टली कराऊंगा। The length of the rectangle increase fifty percent, then its area is increased by twenty percent, ठीक है। Find the effective percentage growth in the rectangle. अब मतलब आपकी एरिया की परसेंटेज मुझे बता दी गई है और लेंथ मुझे बता दी गई है, तो अब पूछा गया कितनी वैल्यू है। खत्म क्वेश्चन है, हाँ कि ना? करें, खेलें, आ जाओ। अब देखो क्या कहा गया, मैंने आपको बोला था या तो एक तरीका वही है, एक तरीका तो वही है कि आप लेट करके करो इन क्वेश्चंस को, कि लेंथ आपकी सौ, दो सौ ही मान लेता हूँ मैं, दो सौ दे रखी है और ब्रेथ तुम्हें नहीं पता, ठीक है। और आपका एरिया कितना आ रहा है तुम्हारा, एरिया कितना हो जाएगा तुम्हारा दो सौ इंटू बी, है ना। तो ए आपका आ गया एरिया की वैल्यू आ गई तुम्हारी टू हंड्रेड बी, ठीक है, एरिया की वैल्यू आ गई टू हंड्रेड बी। अब इसकी वजह से जो नया एरिया आएगा ना, इसको इंक्रीज करोगे आप ट्वेंटी परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज करोगे तो आपका आएगा न्यू एरिया। ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज करोगे यहाँ पे आएगा न्यू एरिया, और आपकी न्यू लेंथ कितनी होगी, फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हो रही है, तो दो सौ थी प्लस फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हो रही है तो तीन सौ वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। ये है तीन सौ, ये लेंथ आपकी ये है, ब्रेथ तुम्हारे को निकालनी है, एरिया तुम्हारा यहाँ से कैलकुलेट करके आ जाएगा, ठीक है। बेसिक मेथड है वो तो कर सकते हो तुम, बेसिक मेथड है कर सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पे कुछ सिखाने की कोशिश करता हूँ। आपको पता है एरिया क्या कहता है तुम्हारा, लेंथ इंटू ब्रेथ कहता है। एरिया कहता है तुम्हारे को क्या, लेंथ इंटू ब्रेथ कहता है एरिया, है कि नहीं। तो एरिया है लेंथ इंटू ब्रेथ का। अब तुम्हारे पास लेंथ की वैल्यू दे रखी है, कितने परसेंट से इंक्रीज हो रही है, फिफ्टी परसेंट से, मतलब कि एक बटा दो से। ब्रेथ की आपकी इंक्रीज हो रही है कितने से, वन बाय फाइव से। ब्रेथ की आपकी इंक्रीज कितने से हो रही है, वन बाय फाइव से, ठीक हो गया। तो अब मैंने क्या करा कि यहां पे लिखा मैंने न्यू, या फिर हम ऐसे लिखते हैं इसमें कि हमारे पास एरिया है, यहाँ पे लेंथ है, यहाँ पे लिखेंगे ब्रेथ, ठीक है, और लेंथ इंटू ब्रेथ को बना के बनेगा हमारा एरिया, ठीक है। तो हमारे पास एरिया है, लेंथ है, ब्रेथ है, तो एरिया कितना, लेंथ हमारी इंक्रीज हो रही है दो से। अब कल की क्लास जिसने ली होगी ना, तो यहाँ पे ओल्ड आएगा और यहाँ लिखेंगे न्यू। अगर मैंने लेंथ को दो मान लिया, अगर मैंने ओल्ड लेंथ को दो मान लिया, क्योंकि मेरा फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हो रहा है ना, अगर मैंने ओल्ड लेंथ को टू मान लिया तो मुझे बताना इंक्रीज एरिया कितना होगा, इंक्रीज एरिया कितना होगा। और टू क्यों माना मैंने, क्योंकि डिनोमिने जो फ्रैक्शन है उसका डिनोमिनेटर टू है, तो इसी वजह से हमारी ओरिजिनल वैल्यू भी टू ही होगी। जो डिनोमिनेटर है, जो फ्रैक्शन है उसका डिनोमिनेटर टू है, तो इसी वजह से हमारी ओरिजिनल वैल्यू भी टू ही होगी। तो अगर लेंथ मेरी टू है तो हमारा इंक्रीज्ड लेंथ कितनी होगी, two plus one three. Increase length कितनी होगी, टू प्लस वन थ्री। अब एरिया भी मेरा इंक्रीज हो रहा है, अगर मेरा ओल्ड एरिया फाइव ले लिया मैंने, अगर मैंने ओल्ड एरिया फाइव ले लिया तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। ओल्ड एरिया मैंने फाइव ले लिया तो ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। इसको इस तरीके से समझ नहीं आ रहा ना, तो एक काम करो, लेंथ ब्रेथ ले लो और इज इक्वल्स टू एरिया ले लो, ओल्ड और न्यू ले लेंगे। यहाँ पे लेंथ था टू और यहाँ पे थ्री है, ये तुम्हारे को मैंने मान लिया एक्स है, ये वाई है, और एरिया है तुम्हारे पास पांच और दो, ठीक है। ये ज्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा मुझे लग रहा है ये वाला तरीका, ठीक है। ये वाला मतलब सॉरी तरीका तो सेम ही है, बस रिप्रेजेंट करने का तरीका अलग है।
ठीक है, कि लेंथ मेरी दो थी लेकिन इंक्रीज हो गई थ्री हो गई, ब्रेथ मेरी एक्स थी, दूसरा मुझे नहीं पता कितनी होनी है, लेकिन एरिया आ गया फाइव और टू। क्या बात समझ में आई? फाइव और टू होगा, सिक्स होगा ना, ये तो एरिया सिक्स होगा ना, five plus one six, area आपका इंक्रीज होकर सिक्स आ गया। क्या यहाँ तक यार एक बार मुझे बता दो, क्या सभी बच्चों को क्लैरिटी है? एक बार मुझे बता दो सभी बच्चों को क्लैरिटी है? एक बार मैं फिर समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा लगता है, क्योंकि यहाँ पे जब हम सेशंस लेते हैं तो बच्चों को हल्का सा फ्रिक्शन आता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हल्का सा फ्रिक्शन आता है बच्चों को समझना। ये वाला कल वाले लेक्चर से उठाया है, ठीक है। परसेंटेज ग्रोथ फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हो रही है तो फिफ्टी परसेंट का फ्रैक्शन होता है वन बाय टू। फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर होता है उसे हम लेते हैं ओल्ड वैल्यू, और इंक्रीज हो रही होती है तो न्यूमरेटर में ऐड कर देते हैं। तो ओल्ड वैल्यू हमने लेंथ की ले ली थी टू, तो टू प्लस वन थ्री हो गई, तो न्यू वैल्यू ये हो गई। अब एरिया आपका इंक्रीज हो रहा था ट्वेंटी परसेंट से, एरिया आपका इंक्रीज हो रहा था ट्वेंटी परसेंट से, तो ओल्ड एरिया हो गया फाइव, तो फाइव प्लस वन सिक्स हो गया। तो बस अब देखा जाए तो कितनी वैल्यू हो गई तुम्हारी ब्रेथ की, x इक्वल्स टू, ये इनटू में है ना, x equals to five by two, y equals to six by two, six by three, six by three, इसको काटेंगे तो टू है, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव बाय टू ही रख, रहने दूंगा मैं, और इसकी वैल्यू कितनी आ गई तुम्हारे पास, टू आ गई। तो परसेंटेज ग्रोथ पूछ रहा था या डिक्रीज पूछ रहा था, तो बताना। ओल्ड मेरे पे है ये, ओल्ड लेंथ है, ओल्ड ब्रेथ है फाइव बाय टू, तो फाइव बाय टू माइनस का टू, तो कितनी वैल्यू हो गई वन बाय टू। ये मेरी पर, इंक्रीज है। और परसेंटेज ग्रोथ कितनी है, वन बाय टू इंक्रीज हो रहा है अपॉन फाइव बाय टू से इंटू हंड्रेड, तो इससे ये कटेगा, ये फाइव की वैल्यू कटेगा ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज है कि इंक्रीज है, डिक्रीज है कि इंक्रीज है, देखा जाए तो ये टू पॉइंट फाइव है और दो हो रहा है, टू पॉइंट फाइव और दो हो रहा है, टू पॉइंट फाइव और दो हो रहा है। तो बताना पहला पुराना वाला ब्रेथ ज्यादा थी, पहला पुराना वाला ब्रेथ ढाई थी और न्यू वाली ब्रेथ टू है, तो डिक्रीज हो रहा है ना, तो इसी वजह से कितना twenty percent decrease, twenty percent decrease, twenty percent decrease is the right answer to this question. बोलो हाँ या ना, twenty percent decrease is the right answer to this question. क्या बालकों को समझ में आया? क्या बालकों को समझ में आया? एक बार थोड़ा सा एफर्ट और मारूंगा मैं, क्योंकि मुझे थोड़ा सा बच्चों को पता है हल्का सा ना डाउट लग रहा होगा इसमें, ठीक है। ये वाले में तो कोई दिक्कत थी नहीं आपके में, है ना, इसको तो छोड़ ही दो जो भी था। मैं यहाँ पे आपको समझाने की फिर से करूँ इस क्वेश्चन को समझाने की कोशिश कि यहाँ पे लेंथ था, लेंथ ये देखो ना, आपकी लेंथ इंक्रीज हो रही थी ट्वेंटी परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज हो रही थी लेंथ, आपकी लेंथ इंक्रीज हो रही थी सॉरी फिफ्टी परसेंट से, और एरिया आपका इंक्रीज होता है ट्वेंटी परसेंट से। आपकी लेंथ इंक्रीज हो रही थी फिफ्टी परसेंट से, आपकी लेंथ इंक्रीज हो रही थी फिफ्टी परसेंट से, और एरिया आपका इंक्रीज हो रहा था ट्वेंटी परसेंट से, तो ब्रेथ पूछ रहा था ब्रेथ में कितना होगा, ठीक है। तो बच्चे मैं क्या कह रहा हूँ ना कि लेंथ आपका ट्वेंटी परसेंट फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हो रहा था और एरिया आपका ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज हो रहा था, तो आपको एरिया पता है, एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ का, एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ का। तो यहाँ पे आपको ये वाला लेक्चर कल देख देख के आना पड़ेगा, जो अभी आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। अगर वो फ्रैक्शन वाला समझ नहीं आ रहा है तो कल देख के आना पड़ेगा। फ्रैक्शन होता है वन बाय टू और इसका फ्रैक्शन होता है वन बाय फाइव, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिख दिया ओल्ड, ओल्ड वैल्यूज लिखेंगे यहाँ पे, और यहाँ लिखेंगे हम न्यू वैल्यूज, ठीक है जी। यहाँ पे लिखेंगे हम लेंथ की वैल्यू, लेंथ इंटू ब्रेथ ही तो एरिया देता है ना रेक्टेंगल का, ठीक है। लेंथ है, ब्रेथ है, ठीक है। लेंथ मेरी फ्रैक्शन में, फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर होता है वो ओल्ड वैल्यू होती है, और अब लेंथ इंक्रीज हो रही थी तो इसलिए टू प्लस वन थ्री, और अगर डिक्रीज हो रही होती तो कितनी होती, टू माइनस वन वन। अब ब्रेथ मैंने ले ली एक्स है, ब्रेथ मैंने यहाँ पे ले ली वाई है। अब एरिया मेरा कितना है, एरिया मेरा कितना है, ओल्ड कितना होगा, फाइव होगा क्योंकि डिनोमिनेटर फाइव है। और अब ब्रेथ आपका एरिया भी इंक्रीज हो रहा है तो फाइव प्लस वन सिक्स, तो मतलब कि टू इंटू एक्स पहले ये देता था और अब ये देता है, ठीक है जी। तो यहां से एक्स की वैल्यू कितनी दिख रही है तुम्हारे को, एक्स की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास ढाई और वाई की वैल्यू तुम्हारे को दिख रही है टू। ये दिस इज नथिंग बट ये है आपके पास ओल्ड ब्रेथ। भाई इससे ज्यादा और बताओ किस तरीके से लिख सकता हूं कि मैं एक एक चीज लेबल करके दे रहा हूं तुम्हें, ठीक है भाई। प्लीज थोड़ा सा जिस भी बच्चे को समझ नहीं आ रहा ना, एक हाथ जोड़ के दरख्वास्त है यार, इसको ना बार बार देख लेना, ठीक है। तो ओल्ड ब्रेथ हो गई तुम्हारे पास ढाई और न्यू ब्रेथ हो गई तुम्हारे पास दो। अब तुम्हारे को इंक्रीज तो देखना था, परसेंटेज इंक्रीज, तो 2.5 माइनस का 2 जो कि देगा तुम्हारे को 0.5, 0.5 से डिक्रीज हो रही है आपकी ब्रेथ, अपॉन ओल्ड रखेंगे, ओल्ड ओरिजिनल, ये इंटू हंड्रेड, ठीक है जी। तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी तुम्हारे पास कितनी, 20%, ठीक है, फिफ्टी इंटू ट्वेंटी, ठीक है ना, ट्वेंटी परसेंट आ जाएगी आपकी वैल्यू। क्लियर हो गई बात? क्या किसी भी बच्चे को कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी बच्चे? मजा आ रहा है? यही तरीके करने हैं यार हमारे को। क्या कह रहा है देखो, the length of the cuboid is increase by twenty percent, breadth increase by thirty, height increase by fifty, find the effect on the volume. घनाभ की लंबाई में बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, चौड़ाई में तीस प्रतिशत की वृद्धि होती है और ऊंचाई में पचास प्रतिशत की कमी होती है। अच्छा डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। Then find the effective volume, ठीक है। तो एक काम कर सकते हो, एक अगर आपको लिखना है ना, तो देखो जब भी आपको डबल वाले का सक्सेसिव मैंने बता दिया, A plus B plus A B upon hundred. एक तरीका तो पता है क्या आपके पास, एक तरीका ये है कि इन दोनों को करो, ठीक है, दोनों का इंक्रीज हो रहा है तो twenty plus thirty plus twenty into thirty upon hundred, क्योंकि दो ही वैल्यूज लिख सकते हैं हम, इसको इससे काटेंगे तो कितनी वैल्यू आ गई, छप्पन, छप्पन परसेंट का इंक्रीज हो रहा है। अब उसके बाद फिफ्टी परसेंट का डिक्रीज हो रहा है, तो बस अब इसके बाद आप लिखोगे फिफ्टी सिक्स, अब माइनस का डिक्रीज है ना, फिफ्टी सिक्स माइनस का फिफ्टी माइनस का fifty six into fifty upon hundred, ठीक है, है ना। तो ये काटोगे, ये वाली वैल्यू आएगी टू, ये वाली वैल्यू आएगी टू, एट जा, और यहाँ पे सिक्स माइनस का सिक्स माइनस का एट, ठीक है, डिक्रीज ही होगा। तो यहाँ पे आ गई वैल्यू ट्वेंटी टू, तो twenty two percentage decrease, twenty two percentage decrease. यहाँ पे आप डबल डबल में खेल सकते हो। किसी को कोई डाउट, डायरेक्टली वो फॉर्मूला लगा दिया मैंने सक्सेसिव। अब क्यों लगाया भैया, अगर कि क्यों अभी भी पूछ रहे हो ना, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड क्या होता है प्यारे प्यारे बच्चों बता दो फिर। वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड क्या होता है तुम्हारा, length into breadth into height. तो आपकी लेंथ कुछ भी ले सकते हो, ब्रेथ कुछ भी ले सकते हो, हाइट कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। और फिर उसी के अकॉर्डिंगली जो आप लेट करोगे लेंथ की वैल्यू, ब्रेथ की वैल्यू और हाइट की वैल्यू, उसी के अकॉर्डिंगली तुम्हारे इंक्रीज और डिक्रीज होने वाला है, है कि नहीं। तो इसी वजह से यहाँ पे अब तुम्हारे को ना जो भी बच्चा थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ना चाहता है ना, उस बच्चे के लिए देखो एक ये है कि जब भी ट्रिपल वाला आ जाए ना सक्सेसिव ग्रोथ, डबल के लिए तो 99.9% जनता को पता ही होता है, A plus B plus A B upon hundred, और ठीक भी है ये, है ना, कभी कभी काम आ जाता है। 90% डबल वाले में तो काम आ ही जाता है, लेकिन कभी कभी उसमें भी काम आ जाता है ट्रिपल वाले में। लेकिन अगर करना है ए ट्रिपल वाला, A plus B plus C plus A B plus B C, A plus B plus C plus A B plus B C plus C A upon hundred plus A P C का A B C upon hundred का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा आपका, A plus B plus C plus A B plus B C plus C A into ये वाली वैल्यू क्या है, ठीक है, तो ये वाली बन गई आपकी, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी, कोई दिक्कत कोई परेशानी है, है ना, ये स्क्वायर है, ठीक है ना। तो बस इसमें कर देना, इसमें क्या था, आ, बीस तीस पचास, राइट, बीस तीस पचास था, बीस तीस पचास था, तो बीस की ए की वैल्यू है प्लस का बीस, प्लस का तीस, माइनस का पचास, प्लस ए बी वाले केस के अंदर तो प्लस ही, प्लस ही आएगा, तो ट्वेंटी इंटू थर्टी, ठीक है। अब माइनस होने लग जाएगा, माइनस क्यों, क्योंकि सी माइनस का है प्यारे बच्चों, माइनस उसमें फॉर्मूले में नहीं लिखोगे, माइनस का फिफ्टी इंटू थर्टी, ठीक है जी, माइनस का fifty into twenty upon hundred. अब यहाँ पे भी माइनस का ही आ जाएगा क्योंकि ये माइनस का है। अब A plus B plus C है, A into B into C, तो ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू ट्वेंटी है, प्लस बी की वैल्यू फिफ्टी है, बी की वैल्यू थर्टी है, और माइनस का है तुम्हारे पास फिफ्टी अपॉन इसकी वैल्यू सौ। देखो ये इस वाले केस में थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है क्योंकि माइनस वाला है, नहीं तो डायरेक्टली सक्सेसिव ग्रोथ होता ना तुम्हारा तो इससे निकल जाता। तो इससे बेटर यही है कि अभी for this question, for this particular question आप लोग इसको डबल डबल खेल लो, है ना। फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन आप इसको डबल डबल खेल लो, लेकिन आपके पास अगर डायरेक्टली कभी भी क्वेश्चन आ जाए ट्रिपल वाला, है ना, और उसकी वैल्यूज आसान है, तीनों की तीनों अगर प्लस में होती तो खट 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 कट जाता और कैलकुलेट होके आंसर आ गया होता, लेकिन एक माइनस में तो इसी वजह से थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, नहीं तो ये फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं कहता हूं ये सिर्फ और सिर्फ पॉइंट फाइव परसेंट जनता को पता है, तो आपको अगर पॉइंट फाइव परसेंट जनता में आना है, if in case by chance examination के अंदर ट्रिपल वाला आ जाए और आपके पास फॉर्मूला होगा तो आप लोग फटाफट कर के आ जाओ, है ना। आई होप सभी बच्चों को क्लियर हो रही है चीजें, कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बता सकते हो। The price of Savlon increased by 20% and again increased by 10%, find the combined percentage increase. Increase. अब कोई बच्चा ना इसको ना 30% मत लिख के आ जाना कि पहले 20% से बढ़ी फिर 30% 10% से बढ़ गई। एग्जाम्पल से बताता हूँ। लेट से कि सेवलॉन की ना, सेवलॉन जो भी लिखा है, सेवलॉन सेवलॉन सेल सेवलॉन की पहले ओरिजिनल वैल्यू थी दस सौ, ठीक है जी, ओरिजिनल वैल्यू थी सौ, तीस क्यों नहीं है इसलिए पहले बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसकी पहले वैल्यू इंक्रीज हुई कितनी, ट्वेंटी परसेंट है, तो ये पहले हंड्रेड थी, अब ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज हो गई तो कितनी वैल्यू हो गई, एक सौ बीस की हो गई, ठीक है, एक सौ बीस की हो गई। अब फर्दर टेन परसेंट से ग्रोथ हो रही है इसकी, फर्दर टेन परसेंट से ग्रोथ हो रही है, तो एक सौ बीस और टेन परसेंट की ग्रोथ वैल्यू हो गई तो बारह से इंक्रीज होगी तो वन थर्टी टू। तो इसी वजह से कह रहा हूं, देख रहे हो पहले सौ रुपए की चीज अब एक सौ बत्तीस में मिलने लग गई है, तो कितना परसेंट ग्रोथ हो रहा है, थर्टी टू परसेंट ग्रोथ है।
32% ग्रोथ है। और इस क्वेश्चन को भी तुम सक्सेसिव परसेंटेज ग्रोथ से कर सकते हो, A plus B plus A B upon hundred, A plus B plus A B upon hundred, twenty plus ten plus ten into twenty upon hundred, zero से जीरो कटेगा, कितनी वैल्यू आ गई thirty, thirty two, thirty plus two, thirty two percent. ठीक है ना बच्चों, मैं आप सभी के लिए देखो टाइप वाइज इसलिए करा रहा हूं क्वेश्चंस कि आप लोगों को ना आइडिया रहे, ठीक है, कि एक एक तरीके पे एक जो चीज, एक कॉन्सेप्ट जो सीख लिया उस पे कितने different different type of questions बन सकते हैं, ठीक है ना। आप सभी को भी रेगुलरली सेशंस में अगर रहोगे तभी फायदा होगा, बीच बीच में आओगे चले जाओगे भग जाओगे कुछ फायदा नहीं है यार उस चीज से, ठीक है। देखो एवरेज का फर्स्ट पार्ट बहुत लोगों ने देखा, ठीक है, एवरेज का सेकंड पार्ट 50% जनता देख रही है यार, और मुझे पता है परसेंटेज में और कम हो जाएगी, परसेंटेज पार्ट टू में और कम हो जाएगा। मैं आपको एक आंकड़ा बताता हूं, 2023 के अंदर general test का पेपर ना साढ़े छह लाख बच्चों ने दिया है पेपर, साढ़े छह लाख बच्चों ने पेपर दिया है और सिर्फ और सिर्फ 35 बच्चों के मार्क्स 100 परसेंटाइल आए हैं। तो आप सोच लो कि सिर्फ उतने ही नंबर्स हैं, और सच्ची बता रहा हूं सीरियस एस्पिरेंट्स भी उतने ही हैं। अगर तो अब तुम्हारे को आंकना है कि तुम सीरियस एस्पिरेंट हो कि नहीं हो, ठीक है, सही में बहुत मेहनत नहीं लगती अगर तुम कंसिस्टेंट हो किसी भी चीज के अंदर, ठीक है। बहुत मेहनत तब लगेगी कि जब तुम्हारे को रास्ता ही नहीं पता, तुम्हारे को ये भी करना है, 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 और एंड में देखोगे कुछ भी नहीं हो रहा। इससे बेटर ये है कि अपने पूरे दिन को, पूरे हफ्ते को सही तरीके से बांटना शुरू करो, बोर्ड्स को टाइम दो, ट्यूशन पढ़ रहे हो ट्यूशन में इस तरीके से पढ़-, पढ़ो कि तुम वहीं हो, उस समय टेंशन मत लेना कि मेरे को तो general test भी पढ़ना था भैया, CUET भी पढ़ना था, आईआईटी भी देना था, सीए भी बनना था, प्रधानमंत्री भी बनना था, ये भी बनना था, वो भी बनना था, और क्रिकेटर भी बनना था, और एक्टर भी बनना था, सब कुछ बनना था, ठीक है। क्लास के अंदर ना ट्यूशन पढ़ पाओगे ना कुछ बन पाओगे। और वहीं पे अगर तुम फलाने सब्जेक्ट की ट्यूशन पढ़ रहे हो, वहीं पे बैठ के उसे इस तरीके से पढ़ लो कि उसको जाके एक बार रिवाइज कर लो और तुम्हारे जहन में उतर जाए। फिर उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट पढ़ लो, फिर तीसरा पढ़ लो, फिर उसके बाद CUET की प्रिपरेशन जो कर रहे हो उस पर आ जाओ। मतलब one thing at a time, है ना, one thing at a time. और हर चीज घुमाते रहोगे दिमाग में कि सर ये भी है, वो भी है, बैकलॉग्स हैं, फलाना है, ढिमकाना है, इसी वजह से बैकलॉग्स हो जाती हैं, क्योंकि जो चीज तुम कर रहे होते हो ना वो चीजें तुम्हारे को करने के तुम्हारे, तुम हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स नहीं डाल रहे हो उस चीज में, ठीक है। I know काम, मैं इस चीज से आपको वो नहीं कह रहा, आ, गलत नहीं कह रहा हूं कि आप पे काम बहुत कम है और आपने अपना आपको बेमतलब का ओवरबर्डन कर रखा है, नहीं, बहुत चीजें हैं आपके पास, लेकिन चीजों को करना आना चाहिए। तुम पहली बार एग्जाम नहीं दे रहे हो बारहवीं का, ठीक है, तुम्हारे से पहलो, पहले सैकड़ों बच्चों ने एग्जाम दे दिया, हर साल बच्चे सैकड़ों बच्चे एग्जाम देते हैं, तुम्हारे बाद भी देंगे और तुम्हारे साथ भी देंगे। तुम्हारे साथ देने वाले बच्चे भी सौ परसेंटाइल general test में ले आएंगे, इंग्लिश में ले आएंगे, अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में ले आएंगे, बोर्ड्स में भी अच्छा कराएंगे, स्पोर्ट्स में भी अच्छा कर लेंगे, को करिकुलर एक्टिविटीज भी कर रहे होंगे। तुम क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि तुम एक चीज के पीछे अपने आप को कंफ्यूज करते रहते हो कि यार general test भी पढ़ना है, CUET भी पढ़ना है, आईआईटी भी पढ़ना है, ट्यूशन भी पढ़नी है, क्रिकेट भी खेलने जाना है, ये सारी चीजों में दिमाग ज्यादा लगा रहता है। तो इसी वजह से पढ़ाई करो। मेरे को बड़ा, मैं कहूँगा आश्चर्यचकित तो नहीं हुआ हूँ, इतने साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, कि आपके एवरेज में बहुत सारे बच्चों ने भी देखा है पार्ट वन और पार्ट टू आधे बच्चे भी नहीं देख रहे हैं, ठीक है। अपने आप को थोड़ा सा समय सही से देना शुरू करो। इंस्टाग्राम, फेसबुक, फलाना ढिमकाना जो भी स्नैपचैट वगैरह चलती है, उन चीजों को छोड़ो थोड़ा सा टाइम और पढ़ाई पे दिमाग लगाओ थोड़ा। एक जब आपकी लह बन जाएगी ना पढ़ाई से, जब सब्जेक्ट से, किसी भी सब्जेक्ट से, और अपना डेडिकेशन से जब तुम्हारे को पता चलेगा कि मैंने ये असाइन किया था, ये सब्जेक्ट को मुझे इस हफ्ते तक खत्म करना था, इस महीने तक खत्म करना था, तो तुम्हारे को अंदर से ही चाह नहीं होगी कि मतलब यार कोई मैं पीछे छूट रहा हूँ इंस्टाग्राम पे, मेरी पोस्ट नहीं गई पिछले तीन महीने से, पिछले दो महीने से मैंने कोई एक भी फोटो नहीं डाली, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा तुम्हारे को। सिर्फ ये रहेगा कि मेरे को इस तारीख तक मुझे ये सब्जेक्ट खत्म करना है, इस तारीख तक मुझे ये सब्जेक्ट खत्म करना है, इस इतने मेरे को बोर्ड्स में मार्क्स लेके आने हैं, इतने मेरे को CUET के अंदर मार्क्स लेके आने हैं, ये मेरा टारगेटेड कॉलेज है, राइट। तो ये सारी चीजें करनी है आपको। तो इसी वजह से मैं आपको बोल रहा हूं, आपको सिर्फ और सिर्फ बस रेगुलर रहना है एंड थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट्स लग रहे हैं अभी लगा लो, अगले साल से जब अच्छे कॉलेज में चले जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब क्या कहा, person salary was decrease by fifty percent, पहले पचास परसेंट से डिक्रीज हुई and subsequently increased by fifty percent, by how much percent does the salary increase और डिक्रीज। एक व्यक्ति की वेतन में पचास परसेंट की कमी की गई और बाद में पचास परसेंट की वृद्धि की गई, उसके वेतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होती है? कुछ नहीं करना, डायरेक्ट फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है। पहले डिक्रीज हुई थी तो ए की वैल्यू माइनस माइनस फिफ्टी है, फिर इंक्रीज हुई तो बी की वैल्यू कितनी हो गई, प्लस फिफ्टी हो गई, और माइनस इंटू प्लस माइनस है तो fifty into fifty upon hundred, zero से जीरो कट जाएगा, ये इससे ये कट जाएगा, तो माइनस का ट्वेंटी फाइव परसेंट।
माइनस का ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब कि ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज हो गई है। अगर विश्वास नहीं हो रहा तो लो कर लो। मैंने लेट कर लिया, उसकी दस हजार रुपये इनकम थी, ठीक है जी, दस हजार रुपये इनकम थी, उसकी पचास परसेंट से घटा दी। तो पहले दस हजार रुपये जब पाता था इनकम तो पचास परसेंट से डिक्रीज हुई तो फिफ्टी परसेंट ऑफ दस हजार, मतलब कि दस हजार की आधी कट गई उसकी, तो पांच हजार रुपये कम पाने लग गया। बोलो हाँ या ना? तो दस हजार में से पांच हजार रुपये कम पाने लग गया, तो कितने पाने लग गया अब सैलरी उसके अकाउंट में पांच हजार रुपये क्रेडिट होने लग गई। अब जो मैनेजर था उसने सोचा कि यार गलती हो गई मुझसे, लेकिन मैनेजर थोड़ा कम पढ़ा लिखा था, तो उसने जितनी घटाई थी उतनी ही बढ़ा दी। तो पांच हजार की जब फिफ्टी परसेंट बढ़ेगी तो पांच हजार का फिफ्टी परसेंट मतलब आधा, तो फिफ्टी परसेंट ऑफ फाइव थाउजेंड कितना है, ढाई हजार। ठीक है जी, ढाई हजार रुपए बढ़ेगी। तो पांच हजार रुपए में जब ढाई हजार रुपए बढ़ रही है तो अब उसके अकाउंट में कितनी आने लग गई, साढ़े सात हजार। देख रहे हो, दस हजार रुपए उसकी ओरिजिनल इनकम थी, सारे प्रोसेस के बाद अब साढ़े सात हजार रुपए आ रही है, तो ढाई हजार रुपए कम अभी भी आ रही है, ढाई हजार रुपए कम अभी भी आ रही है, अपॉन दस हजार इंटू हंड्रेड, काटो इसे, ठीक है, तो कितनी वैल्यू आ गई तुम्हारी, पच्चीस परसेंट डिक्रीज। एक तरीका तो यही है, हर एक को अलग अलग लेट करो, पूरा प्रोसेस करो, और यही देखो आंसर तो यही सेम है ना, डायरेक्टली बता दिया मैंने, आंसर यही सेम है, डायरेक्टली बता दिया। इन सवालों को इन तरीकों से ही करना है आपको, आप लोगों को तभी फायदा होगा और तभी आप लोग मार्क्स अच्छे लेके आ पाओगे। ठीक है जी, आगे बढ़े, आ जाओ अब price consumption and expenditure of type D. अब क्या है, the reduction of 15% in the price of the salt enables a person to buy 2 kg more for rupees 272. The reduced price of the salt per kg is how much? नमक की कीमत में पंद्रह परसेंट, पंद्रह प्रतिशत की कमी एक व्यक्ति को दो सौ बहत्तर के लिए दो किलो अधिक खरीदने में सक्षम बनाती है। नमक का प्रति किलो घटा हुआ मूल्य कितना है? घटा हुआ मूल्य कितना है? अगर कल वाली क्लास अगर आपने देखी होगी तो तुम्हारा जो खर्चा होता है जब तुम किसी भी दुकान पे जाते हो, लेट से कि नमक ही लेने गए, नमक ही लेने गए, उसे खर्चा बोलते हैं, उसे एक्सपेंडिचर बोल दिया मैंने। एक्सपेंडिचर इज इक्वल्स टू क्या है, सबसे पहले तुम नमक का दर पूछोगे, किस दर से दिया, कितने रुपए किलो दिया, तो आप पूछोगे वो, और जितना तुम घर लेके जाओगे, जितनी क्वांटिटी लेके जाओगे, उतने भी तो तुम्हारा खर्चा होगा। एग्जाम्पल मैंने बहुत अच्छा दिया था कल वाले में, क्या कहा था मैंने कि लेट से तुम्हारे पे पचास रुपए किलो नमक मिल रहा है और तुम दो किलो लेके गए घर, तो बताओ खर्चा कितना हुआ तुम्हारा, सौ रुपए हो गया।
पच्चीस रुपए किलो तुम्हारे पास नमक मिल रहा है, तुम तीन रुपए तीन किलो लेके गए, तो बताओ कितना पैसा खर्चा हुआ तुम्हारा? पिछहत्तर रुपए, राइट। ये चीज तो बिल्कुल बेसिक है, बहुत बड़ी कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। ये तो हम रोज अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं कि खर्चा हमारा किन दो चीजों पे डिपेंड करता है, रेट इनटू क्वांटिटी पे। ठीक है जी, रेट इनटू क्वांटिटी पे डिपेंड करता है, बस वही है इसमें। The reduction of 15% in the salt, ठीक है, अनेबल्स अ पर्सन टू इतना, तो बताना द रिड्यूस प्राइस। अच्छा एक बात तो बताओ मुझे, सबसे पहली चीज मैंने जो आपको बताई थी कि rate is inversely proportional to quantity. अगर मेरा एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है, अगर मेरा खर्चने की क्षमता कांस्टेंट है, तो जितना मेरा रेट बढ़ेगा उतना ही मेरी क्वांटिटी घटेगी। और अगर मेरी क्षमता, अ, एक्सपेंडिचर को सेम ही करना है और अगर मैं क्वांटिटी बढ़ा रहा हूं तो उतना ही रेट मेरी घटेगी। ठीक है, इसको मैंने एक एग्जांपल से समझाया था तुम्हारे को। सौ रुपए तुम्हारे को खर्चने थे, सौ रुपए तुम्हारे को खर्चने थे, पचास रुपए की एक चॉकलेट मिलती है तुम्हें, तो तुम सौ रुपए में कितनी चॉकलेट्स लेके आ जाओगे? दो चॉकलेट्स। अगले दिन गए तुम शॉपकीपर के पास, शॉपकीपर ने बोला तुम्हारे को अभी भी सौ ही रुपए खर्चने हैं, लेकिन उस चॉकलेट की कीमत हो गई कितनी? सौ रुपए एक चॉकलेट की। तो अब कितनी लेके आओगे तुम? एक लेके आओगे। तीसरे दिन लेके गए तुम सौ रुपए, अब उस चॉकलेट की कीमत कितनी हो गई? पच्चीस रुपए हो गई। तो अब तुम उन सौ रुपए में कितनी ले आओगे? एक ले आओगे। तो अगर तुम्हारा खर्चा कांस्टेंट है, अगर खर्चे को बदलना नहीं है, तो रेट और क्वांटिटी किस दर से खरीद रहे हो, कितनी खरीद रहे हो, वो एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर देखो पचास रुपए की क्वांटिटी, रेट अगर पचास से सौ हो गया तो तुम्हारे को क्वांटिटी डिक्रीज करनी पड़ी। वही रेट अगर तुम्हारा सौ से पच्चीस हो गया तो क्वांटिटी तुमने इंक्रीज कर ली, है ना। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये चीजें हम रोज देखते हैं, है ना, कोई बहुत मैथ्स नहीं पढ़ रहे हैं हम यहाँ पे। अब बस इसी केस में ये कहा गया है the reduction of 15% the price of the salt enables a person to buy 2 KG more, दो किलो ज्यादा खरीद रहा था इतने पे, the reduce price of the salt, मतलब कि दो सौ बहत्तर रुपए ही खर्च रहा है वो। पहले वाले केस में भी दो सौ बहत्तर ही खरीदता था, खर्चता था, और अभी भी दो सौ बहत्तर ही खरीद, खर्चता है। तो यहाँ पे हमारे पास ये हो रहा है कि रेट जितना बढ़ेगा उतना हमारे को क्वांटिटी घटानी है। तो वही हम देखते हैं कि हमारी क्वांटिटी पहले हम कितनी खरीदते थे और अब कितनी खरीदने लग रहे हैं। देखो यहाँ पे ले लिया हमने ओल्ड और यहाँ ले लिया हमने न्यू, ठीक है जी। यहाँ पे ले लिया ओल्ड, यहाँ पे ले लिया न्यू, और रेट यहाँ पे लिख दिया और क्वांटिटी हमने लिख दी यहाँ पे, ठीक हो गया।
ठीक है। अब 15% है तो 15% की वैल्यू कितनी होती है फ्रैक्शन में, कैसे बता दी मैंने, तीन बटा बीस होती है। अगर तुम्हारे को नहीं पता, कल का सेशन देख के आओ, नहीं देखना है तो कोई नहीं, मैं बताता हूँ। 15% है, परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए, पर दिख रहा है ना ऊपर से, परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए दिख रहा है, दिख रहा है, ठीक है। 15% है, 15% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए परसेंटेज को अगर हमारे को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होता है तो 100 से भाग करते हैं हम लोग, ठीक है जी, 100 से भाग करते हैं, 100 से डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो 15 डिवाइडेड बाय 100 करेंगे तो तीन बटा बीस आएगा। तो यहाँ से हमने डायरेक्टली कर लिया, ठीक हो गया। चलो आ जाओ। तो अब हमारे पास रिड्यूस हो रही है प्राइस, तो ओल्ड प्राइस कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। तो न्यू प्राइस कितना होगा बताओ, न्यू प्राइस कितना होगा, 20 से ज्यादा होगा कि कम होगा बताओ। पहले तुम्हारे को 20 रुपए किलो नमक मिल रहा था, अब तुम्हारे को बोला गया कि प्राइस तुम्हारा डिक्रीज हो गया है, घट गया है, तो 20 से ज्यादा होगा कि कम होगा? घट रहा है तो कम होगा ना, और कितना कम होगा वो मुझे बताएगा न्यूमरेटर। तो 20 माइनस थ्री, 20 माइनस थ्री सेवनटीन, 20 माइनस थ्री सेवनटीन, बस। अब बस, अब आपको मैंने बताया ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो पहले तुम 20 रुपए में 17 किलो लेके आते थे, अब तुम 17 रुपए में 20 किलो लेके आओगे, ठीक है जी, 17 रुपए में 20 किलो लेके आओगे। बस अब बताओ कितना है, कितनी ज्यादा खरीदने लग गए हो तुम, 3। According to my assumption, according to my assumption तुम 3 यूनिट ज्यादा खरीदते हो, 3 यूनिट्स तुम ज्यादा खरीदते हो, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली 2 किलो तुम ज्यादा खरीदते हो, तो 1 यूनिट की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास दो बटा तीन। तो ओरिजिनली कितना खरीद, रिड्यूस प्राइस पूछा ना, तो रिड्यूस कितना होगा तुम्हारा, रिड्यूस कितना होगा, तो खरीद के कितने लेके आ रहे हो, एक यूनिट की वैल्यू टू बाई थ्री है, तो 20 यूनिट्स की वैल्यू कितनी होगी, 20 यूनिट्स की वैल्यू कितनी होगी, 20 यूनिट्स की वैल्यू होगी two by three into twenty, तो फोर्टी बाई थ्री। तो इतनी किलो लेके आते हो तुम, इतनी किलो लेके आते हो तुम, तुम्हारे को किलो केजीज में पता है वैल्यू, और तुम्हारे को पैसा भी पता है दो सौ बहत्तर रुपए, तुम्हारे को पैसा भी पता है दो सौ बहत्तर रुपए। तो बस अब रेट निकाल देना, यहां से रेट निकाल देना, quantity into rate equals to आपका एक्सपेंडिचर है ना, एक्सपेंडिचर है तुम्हारे पास 272 केजी, तुम्हें पता है चालीस बटा तीन ले रहे हो, रेट निकालना था तुम्हें, तो 272 इंटू का थ्री अपॉन फोर्टी, फोर से काटने की कोशिश करते हैं इसे, फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, थर्टी टू फोर एट ज़ा, ठीक है, तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और <coughs> ये फोर्टी फिफ्टी, फिफ्टी पॉइंट ये रेट इतना क्यों आ रहा है, फोर्टी बाई थ्री तो आएगा। ओल्ड रेट पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, रिड्यूस्ड रेट पूछ रहा है ना। The reduced price of the salt, the reduced price of the salt, हमने कोई भी गलती करी है इसमें, कोई भी नहीं करी है। ट्वेंटी थर्टी, ठीक है, फिफ्टीन द रिडक्शन है ना, ओके जी। प्राइस का रिडक्शन हो गया तुम्हारा ट्वेंटी परसेंट का, तो twenty minus seventeen, twenty minus three seventeen हो गया, ये सेवनटीन है, ये थ्री है, ओके बिल्कुल सही है। तो थ्री की वैल्यू अनेबल पर्सन टू सेवेंटी टू है ना, ठीक है, ये भी सही है। थ्री के units more, three units more हो रहा है, तो थ्री यूनिट्स मोर हमने खरीदने लग गए, सॉरी टू यूनिट्स मोर था, वन यूनिट की वैल्यू आ गई तुम्हारी, हाँ टू बाई थ्री हो गया। एंड हमने जो ट्वेंटी यूनिट्स न्यू वाली मानी थी, द रिड्यूस प्राइस पूछ रहा है ना, हाँ जी बिल्कुल सही है, हम खरीद के लेके आते थे twenty in two by three into twenty, two by three into twenty है ना, तो फोर्टी बाई थ्री, ओके बिल्कुल सही है। फोर्टी बाई थ्री की वैल्यू ये है, and forty, two seventy two divided by forty by three, right, two seventy two divided by forty, ठीक है, टू सेवेंटी टू, टू से काटते हैं चलो पहले, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू के टेबल में कट रहा है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व एंड टू एट ज़ा सिक्सटी एट इंटू थ्री कर रहे हैं अगर हम, sixty eight into three, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी, हाँ ठीक है ये सही तो आ रहा है, ट्वेंटी पॉइंट फोर, थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट हो गया, twenty four, twenty point four is the right answer to this question, twenty point four is the right answer to this question. क्या आप सभी को क्लियर हुई बात? ठीक है जी, ये सारी चीजें मैंने कल वाली क्लास में भी करा रखी हैं यार, आप लोगों को मैं सही सही बता रहा हूँ कि प्लीज पहला वाला लेक्चर जरूर देखना, अगर पहला वाला लेक्चर नहीं देखोगे तो ये चीजें समझ नहीं आएंगी। और ये भी पॉसिबल नहीं है कि मैं एक लेक्चर में जो चीज़ पढ़ा रहा हूँ और अगले लेक्चर में भी वही चीज़ पढ़ाऊँ, तो आप बताओ कि कोर्स आगे खत्म कैसे होगा, बोलो खुद बताओ जल्दी जल्दी कि अगर एक लेक्चर में जो चीज़ पढ़ा दी अगर वो फिर से भी पढ़ाई जाए तो कैसे होगा। ये कल मैंने बहुत क्वेश्चंस करा रखे हैं इसके ऊपर, तो ये प्लीज़ आप जाके चेक करके आना आप, ठीक है, आ जाओ। और जिसको अभी भी क-, मतलब पहले वाले क्वेश्चंस भी देख लिए और अभी भी ऐसा लगता है कि सर और प्रैक्टिस की जरूरत है, तो क्वेश्चंस मैं लेके आ रखा हूँ, सारे के सारे क्वेश्चंस यहाँ मैं सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। हर एक क्वेश्चन को देखना, अलग लेवल पर चीजों को लेके जा ही रहे हैं। ये आ जाओ इस वाले क्वेश्चन में जिसको भी डाउट था सेम क्वेश्चन को ही सॉल्व करेंगे यहाँ पे, सेम तरीके का क्वेश्चन है। A reduction of 20% in the price of the bananas enables a customer to buy 6 more bananas for rupees 30. What is the reduced price of the banana per dozen? अब पर डजन बोला उसने, ठीक है ना, बारह, बारह बनाना का बता रखा। केले की कीमत में 20% की कमी एक ग्राहक को 80 रुपए में सा-, 6 और केले खरीदने में सक्षम बनाती है। केले का घटा हुआ मूल्य प्रति दर्जन क्या होगा? ठीक हो गया, तो बस वही है कि अब क्या कह रहा है, 20% है ना, 20% बोल रखा है रिडक्शन, वही है क्वांट, अ, एक्सपेंडिचर है, क्वांटिटी है इनटू रेट है, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि एक्सपेंडिचर तो सेम ही रखना है आपको, तो यहाँ पे हमारे को क्या करना है, यहाँ पे हमारे को क्या करना है, ओल्ड लिखना है, ओल्ड क्वांटिटी और न्यू क्वांटिटी, ठीक है जी, ओल्ड क्वांटिटी और न्यू क्वांटिटी, ओके जी बिल्कुल सही है। अब रिडक्शन इन द प्राइस, अब बताना ट्वेंटी परसेंट मतलब वन बाय फाइव, तो ओल्ड प्राइस अगर मैंने पांच मान ली, ओल्ड प्राइस मैंने पांच मान ली, तो मेरी नई प्राइस कितनी होगी? पहले पांच रुपए का, पांच रुपए मिलती थी कोई चीज, अब तुम्हारे को बोला गया कि बीस प्रतिशत से घट गई है, तो पांच रुपए की चीज पांच से ज्यादा में बिकेगी या पांच से कम में बिकेगी? पांच से ज्यादा में बिकेगी कि पांच से कम में बिकेगी बताओ? तो ऑब्वियसली पांच से कम में बिकेगी, तो फोर माइनस वन और फाइव माइनस वन फोर, तो फाइव माइनस वन कहां से आया तुम्हारा? न्यूमरेटर से, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बताया था, इसको रिवर्स करो, तो पहले चार केले खरीदते थे तो पांच केले खरीदते हो, देख रहे हो, क्योंकि हमारे को एक्सपेंडिचर तो सेम रखना ही है, ठीक है। तो अब मुझे बताना कि तुम्हारे पास क्वांटिटी में डिफरेंस कितना आ रहा है, तुम्हारे पास क्वांटिटी में कितना डिफरेंस आ रहा है अकॉर्डिंग टू माय अजम्पशन। तो बोलोगे सर एक केला ज्यादा खरीद रहा हूं, एक केला ज्यादा खरीद रहा हूं, लेकिन एक यूनिट की वैल्यू कितनी दी हुई है जो मैंने अज्यूम कर रखा है according to the question, buy six bananas more, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, सिक्स हो गई, सिक्स बनानास, ठीक है, सिक्स बनानास एक यूनिट की वैल्यू। तो ये वाली वैल्यू एक यूनिट की वैल्यू सिक्स है, तो पहले तुम चार यूनिट खरीदते थे, इसका मतलब कितना हो गया तुम्हारे पास, चौबीस केले खरीदते थे तुम, ठीक है। अब न्यू कितने, अब पांच केले खरीदने लग गए हो तुम, बोलो आया ना, पांच इंटू छह तीस, सॉरी पांच नहीं तीस केले खरीदने लगे हो, ठीक है। अब क्या कहा गया, अस्सी रुपए में ही खरीद रहे हो, what is the reduced price है ना, तुम्हारे को पता है, खर्चा पता है तुम्हें अस्सी रुपए का है, तुम्हारे को क्वांटिटी पता है कि तीस खरीदते हो, तो तुम्हारे को रेट ही तो निकालना है। खर्चा है अस्सी रुपए, तीस खरीदते हो अस्सी रुपए में, तो एक केले का दर निकल जाएगा तुम्हारे को एट्टी अपॉन थर्टी। ये किसका आया, ईच, ईच बनाना का। लेकिन क्या मेरा ये आंसर है? नहीं, उसने बोला था प्रति दर्जन, एक दर्जन, तो एक केले का तो ये है, तो into twelve, eighty upon thirty into twelve, तो ये कितना आएगा तुम्हारा, <clears throat> सिक्स के टेबल में सिक्स फाइव जा और सिक्स टू जा, ये फाइव के टेबल में फाइव वन जा फाइव और फाइव एट जा ना, नहीं हाँ फाइव एट जा फोर्टी, और एटीन इंटू टू छत्तीस रुपए प्रति दर्जन आ गया।
छत्तीस रुपए प्रति दर्जन आ गया। तो thirty six is the right answer to this question. क्या बालकों को समझ में आ रहा है? बताओ जल्दी जल्दी बताओ, ठीक है। तो हम लोगों ने ये कर लिया क्वेश्चन। अब ऐसे ही क्वेश्चंस हम आगे भी करेंगे। अगर ये पहला वाला समझ नहीं आया, उससे पहला वाला समझ नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, ये वाले हम कर रहे हैं क्वेश्चंस, ठीक है। और हर एक स्टूडेंट को मैं यही कहूँगा बच्चों कि ना रिवाइज कर लिया करो सेशन को, और क्लासेस के अंदर प्रैक्टिस मैं इतनी करा रहा हूँ हर एक क्वेश्चन की कि जिससे अगर तुम रिवाइज कर लोगे, हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख लोगे, तो डेफिनेटली चीजें आ जाएँगी। चलो इस क्वेश्चन को देखो। The price of an item is reduced by twenty percent, as a result customer can get two K G more of rupees three sixty. Find the original price of the item. किसी वस्तु की कीमत बीस प्रतिशत कम हो जाती है, परिणाम स्वरूप ग्राहक तीन सौ साठ रुपए में दो किलो अधिक प्राप्त कर सकते हैं। वस्तु का प्रति किलो वास्तविक मूल्य ज्ञात कीजिए। कुछ भी नहीं है। अब देखो वही है तुम्हारे पास कि एक्सपेंडिचर है, खर्चा है, खर्चे पे किन दो चीजों पे डिपेंड करता है, रेट पे और क्वांटिटी पे, रेट पे और क्वांटिटी पे। अब मैं अगर आपसे बात करूँ तो रेट है और यहाँ पे क्वांटिटी है, यहाँ पे ओल्ड है और यहाँ पे न्यू है। ये चीज तो आपके दिमाग में बिल्कुल फिक्स हो ही गई होगी कि जो रेट और क्वांटिटी है हमारी वो चेंज होगी, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी। क्यों होगी? क्योंकि हमारे पास एक्सपेंडिचर क्या है, कांस्टेंट है। कैसे सर? अगर एक्सपेंडिचर कांस्टेंट होता है तो रेट और क्वांटिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्यों होती है? मैंने इससे पहले भी समझाया है, कल वाले लेक्चर में भी समझाया है, तो आप लोग प्लीज वहाँ पे जाके थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करो, वहाँ पे देखो और ये सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएँगी, ठीक है। चलो अब the price of the item is reduced by twenty percent, बीस परसेंट से रिड्यूस हो रहा है, तो बीस परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, वन बाय फाइव। तो ओरिजिनल वैल्यू मैंने ले ली, ओरिजिनल वैल्यू प्राइस मैंने ले लिया पहले कितना, फाइव है, अब रिड्यूस हो रहा है, पहले पाँच रुपए की चीज मिल रही थी, अब घट रही है, तो बताना पाँच रुपए की चीज घट रही है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ज्यादा होगी कि कम होगी, ठीक है, पाँच होगी कि पाँच की घटेगी तो पाँच से ज्यादा होगी कम होगी, ऑब्वियसली घटेगी, तो फोर फाइव माइनस वन फोर, बिल्कुल सही है जी। अब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था तो ये फोर है, ये फाइव है, ठीक है, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। तो क्वांटिटी आपके अकॉर्डिंग टू आवर अजम्पशन कितनी घट, कितनी बढ़ रही है, वन यूनिट की बढ़ रही है अकॉर्डिंग टू आवर अजम्पशन, सही है जी। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी बढ़ रही है वो, दो किलो, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी बढ़ रही है वो, दो किलो बढ़ रही है, तो फोर की वैल्यू कितनी हो गई, one unit equals to two KG था, तो फोर यूनिट इक्वल्स टू कितना है, एट केजी है, तो फाइव यूनिट इक्वल्स टू कितना है, टेन केजी है, ठीक है।
One unit equals to two KG है तो four four unit equal to eight KG, five unit equal to ten KG. Find the original price per KG. तो ओरिजिनली तुम खरीदते कितने थे? ओरिजिनली तुम खरीद के कितना आते थे? आठ किलो के खरीद के आते थे। तुम्हारे पास एक्सपेंडिचर है, रेट तुम्हें निकालना है, तुम्हारे पास क्वांटिटी भी है, क्वांटिटी है एट के जी, रेट तुम्हें नहीं पता, एक्सपेंडिचर कितना है तुम्हारे पास थ्री के जी, थ्री सिक्सटी, ठीक है जी। तो रेट कितना आ गया तुम्हारे पास three sixty upon eight, three sixty upon eight, तो फोर के टेबल से जाएगा, फोर नाइन जीरो फोर टू जा पैंतालीस, forty five rupees per K G, forty five rupees per KG is the right answer to this question. क्या मजा आ रहा है आप लोगों को, बोलो आया ना? इतने आसान तरीके से हम लोग क्वेश्चंस को कर सकते हैं, एक्स वाई जी करके लिख कर सकते हो उन क्वेश्चन को, लेकिन उसमें टाइम कितना वेस्ट होगा तुम्हारा। हमारा एग्जामिनेशन की रिक्वायरमेंट ये है कि हमारे को एक मिनट के अंदर एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। तुम इन क्वेश्चंस को ना एक काम करना, अपने घर में बैठ के ना एक्स से करके देखना, एक्स से करके देखना, ठीक है, और उसमें टाइमर लगाना मोबाइल में और देखना कि कितनी देर लग रही है, और एक बार ना इसमें टाइम इन्वेस्ट करना, आधा घंटा लगाना चाहे चालीस मिनट लगाना, इनको समझना, और उसके बाद समझने के बाद इन क्वेश्चंस को कॉल करके देखना और टाइमर लगाना कि कितनी देर लग रही है, राइट। आप लोगों को डिफरेंस खुद पे खुद समझ में आ जाएगा। आ जाओ, the price of the sugar increased by 17%, 17% से इंक्रीज हो गई। A person wants to increase his expenditure by 5% only, by the approx, approximately what percent should he decrease his consumption? चीनी की कीमत में 17% की वृद्धि हुई है। एक व्यक्ति अपने व्यय में केवल 5% की वृद्धि करना चाहता है, उसे अपनी खपत में लगभग कितनी प्रतिशत की कमी करनी होगी? अच्छा, सबसे पहला सवाल मेरा यह है कि क्या ये एक्सपेंडिचर कांस्टेंट वाला क्वेश्चन है क्या? मेरा आप सभी से क्वेश्चन यही है कि एक एक्सपेंडिचर कांस्टेंट वाला क्वेश्चन है, बोलो हाँ है ना? नहीं है ये, क्योंकि इसमें तुम्हारे को साफ साफ बोला है कि वो अपना एक्सपेंडिचर 5% से बढ़ाएगा, 5% से बढ़ाएगा, इसी वजह से एक्सपेंडिचर कांस्टेंट वाला क्वेश्चन नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इस वाले केस के अंदर जो rate, rate is inversely proportional to quantity हम बोलते थे, तो वो वाला केस नहीं बनेगा। समझ में आ रही है बात? हर एक बच्चे को समझ में आ रही है? जिस भी बच्चे को दिक्कत आ रही है ना, तो सेशन को थोड़ा सा रिवाइंड करके फिर देखना शुरू करना, हर एक चीज बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। थोड़ा सा अपनी तरफ से एफर्ट्स डाल देना। ये कोई मूवी नहीं है शाहरुख खान की या सलमान खान की कि एक बार देखी एक फ्लो में बननी शुरू हुई और समझ में आ गई। थोड़ा सा दिमाग लगेगा तुम्हारा, थोड़े से एफर्ट्स लगेंगे, लेकिन एक बार पढ़ लिया ना तो उसके बाद सवाल खुद ब खुद बनाने लग जाओगे। ठीक हो गया, आ जाओ, द प्राइस है। अब देखो क्या कहा उसने कि एक्सपेंडिचर तुम्हारे को सिर्फ और सिर्फ 5% बढ़ाना है। तो अब यहां पे मैं लिखता हूं कि यहां पे है तुम्हारे पास एक्सपेंडिचर है, ठीक है, यहाँ पे रेट है और यहाँ पे है तुम्हारे पास क्वांटिटी, ठीक हो गया, यहाँ पे रेट है और यहाँ पे है क्वांटिटी। शुगर की प्राइस इंक्रीज कर दी गई सत्रह परसेंट से, ठीक है, तो मैंने ले ली सत्रह परसेंट का। देखो फ्रैक्शन कुछ नहीं होता, ये आपका प्राइम नंबर होता है, तो इसको डिवाइड नहीं कर सकते हम, नहीं तो फ्रैक्शन होता तो हम बता देते। तो लेट्स से कि सौ रुपए की तुम्हारी पहले शुगर थी, सत्रह परसेंट से इंक्रीज हो गई, तो इंक्रीज्ड वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सौ सत्रह, बोलो हाँ या ना, ठीक है। अब क्या होता है कि a person wants to increase his expenditure by five percent, सिर्फ और सिर्फ उसको पांच परसेंट से इंक्रीज करनी है वैल्यू अपनी, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ उसको कितनी करनी है, पांच परसेंट से इंक्रीज करनी है। मैंने ले लिया लेट से ये है तुम्हारा पांच सौ, ठीक है, इसे मैंने ले लिया पांच सौ, तो पांच परसेंट से इंक्रीज होगी तो कितनी हो जाएगी, फाइव ट्वेंटी फाइव। सर कैसे ओरली कर दिया, मैं तो ऐसे करता था, पांच परसेंट को पांच सौ का पांच परसेंट इंक्रीज है तो पांच सौ प्लस पांच परसेंट ऑफ पांच सौ, ये सारी चीज मैंने आपको कल वाली क्लास में सिखाई है। बहुत टाइम वेस्ट है, बहुत टाइम वेस्ट है इसमें, ठीक है। अगर तुम्हारे को एक चीज सीखनी है ना तो सीख लो। चलो तुम्हारे पास ना जब जब सौ होता है, ठीक है, एक बहुत ही प्यारी ट्रिक बता रहा हूँ, ट्रिक तो नहीं बोलूंगा, एक वो है, समझ लो इसे। सौ है, ठीक है, सौ को अगर तुम सौ से दस से भाग करते हो तो क्या आती है, टेन आती है। सौ को अगर तुम सौ से भाग करते हो तो कितनी वैल्यू आती है, वन आती है, ठीक है। परसेंटेज को रिप्रेजेंट तुम क्या करते हो, एक बटा दस से करते, सौ से करते हो ना, मतलब परसेंटेज आते ही तुम्हारे दिमाग में आ जाता है कुछ सौ की बात हो रही है, कुछ सौ की बात होती है। तुम्हारे पास चाहे कोई भी नंबर हो, वन हो, टू हो, दस हो, सौ हो, पचास हो, एक लाख रुपए हो, दस लाख रुपए हो, एक करोड़ रुपए हो, कुछ भी हो, या फिर इनफैक्ट पॉइंट्स में भी हो कोई वैल्यू, अगर तुमसे कोई भी वैल्यू दी हुई है, एक दो तीन चार, कोई भी डिजिट दे रखी है ना, वो डिजिट अपने आप में सौ परसेंट होती है, ठीक है। वो डिजिट अपने आप में क्या होती है, सौ परसेंट होती है। जैसे कि तुम अपने आप में हंड्रेड परसेंट हो ना एज ए इंडिविजुअल, है ना, तुम्हारे से तुम्हारे से छोटा भाई भी होगा, तुम्हारे से तुम्हारे बड़े पिताजी भी होंगे, तो वो तुम्हारे से हाइट में भी बड़े होंगे, ठीक है, एक्सपीरियंस में भी बड़े होंगे, लेकिन वो अपने एज एन इंडिविजुअल अगर किसी का कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं तो अपने आप में कोई भी इंडिविजुअल सौ परसेंट होता है जब तक हम किसी से कंपेयर नहीं कर रहे, ठीक हो गया। तो जब भी तुम्हारे पास कोई भी वैल्यू आए, लेट्स से कि पांच सौ है, ठीक है, 500 है, इसका मैंने कह दिया कि तुम्हारे को ना 10% निकालना है। ओरली कैसे निकाल लोगे बताओ, देखा दे, आंखों आंखों में ही, ठीक है, जैसे आंखों आंखों में ट्यूशन में बैठे हुए किसी को तुम मुस्कुरा देते हो ना, वैसे ही आंखों आंखों में इसको कैसे निकाल लोगे तुम कि 500 का 10%। तुम एक बार बताओ कि ये अपने आप में कितना है, 100% है, ठीक है। मैंने कह दिया ये एल एच एस है और मैंने कह दिया आर एच एस है, ठीक है, ये अपने आप में 100% है। मुझे क्या निकालना है, 10%। तो 100% को 10% पे लाने के लिए मैं क्या करूंगा, 100% को 10 से भाग दूंगा, बोलो हाँ। तो वो ही अगर मैं राइट हैंड साइड पे 10 से भाग दे रहा हूं तो 500 को भी मैं 10 से भाग दे दूंगा तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, 50, खत्म है, ठीक है। अगर तुम्हारे को इसी 100% को बोला जाए कि भैया 1% निकालो तो आप 100 से भाग दोगे ना, तो 500 को 100 से भाग दोगे तो कितनी वैल्यू आ गई, 5। तो क्या आज के बाद से 500 की वैल्यू एक सौ, सौ है, 500 है, 200 है, 600 है, 800 है, बताओ 800 का 10% 80 सीधा, आ-, 800 डिवाइडेड बाय 10, 800 का 1% 8, ठीक है, समझ में आ गई बात। अब चलो ये तो मैंने नंबर्स की बता दी, 0 0 वाली जिसमें 0 0 होता है। मैं तुमसे एक चीज पूछता हूं कि भैया ये हर एक चीज के लिए एलिजिबल है क्या? बिल्कुल हाँ। मैंने कह दिया कि 560 है ये, इसका 10% अगर तुम्हारे को निकालना है तो तुम्हारे दिमाग में है ये अपने आप में 100% है, तो 100 को 10 पे पहुंचाने के लिए 10 से भाग दूंगा तो 560 को 10 से डिवाइड करूंगा तो 56 वैल्यू। अगर ये है तुम्हारी 10% वैल्यू, अगर 1% पूछी जाए तो 560 डिवाइडेड बाय 100, तो ये कितनी वैल्यू आ गई, 5.6। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अगर तुम्हारे पास दी हुई है 679, 679 वैल्यू दी हुई है, अब इसका 10% निकालना है तो बताओ कैसे निकालोगे? ओरली निकाल सकते हो 67.9, बोलो हाँ या ना। और 1% पूछा जाए तो six seven, six point seven nine. बताओ तो समझ में आती है चीजें। इस तरीके से कर सकते हैं यार इन क्वेश्चंस को हम। तुम क्लासेस में जुड़े रहो, एक क्लास के अंदर मैथ्स में जितनी भी कैलकुलेशन है मैं नहीं सिखा सकता, और मैंने सिखा भी दिया ना अगर मैंने, तुम बौखला जाओगे, ठीक है। तो इसीलिए ही छोटी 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 चीजें हर एक सेशन के अंदर कुछ एक्स्ट्रा बताई जाती हैं, कुछ तरीके बताए जाते हैं। जब पूरा कोर्स कंप्लीट होगा ना तब जाके देखना तुम्हारे को कितनी चीजें आ चुकी होंगी, ठीक है। तो इसी वजह से कहता हूं हर एक सेशन में रहो। मैं फिर से बोल रहा हूं, मुझे उस वाली चीज को देख के बहुत ज्यादा बुरा लगा कि आपने, अ, एवरेज की फर्स्ट वाली वीडियो को तो इतना ज्यादा सराह दिया, वो कहीं थाउजेंड में पहुंच गई है, ठीक है। मैंने एग्जैक्टली देखा नहीं था, आई थिंक, अ, एक दिन के अंदर वो तीन साढ़े तीन हजार में पहुंच गई। और दूसरी वाली वीडियो जो पार्ट 2 आई है वो अभी तक कुछ 500-600 बच्चों ने ही देखी है। तो मतलब देख रहे हो डिफरेंस कितना है आपकी कंसिस्टेंसी के अंदर। ये चीज बहुत गलत है।
ये चीज बहुत गलत है, आपको अपने आप से कमिटेड रहना है, ठीक है, तभी आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कोई तुम्हारे साथ कमिटमेंट करेगा, ठीक है। चलो अब ये हो गया ना, 500, 525 हो गया, सीधा सीधा कर दिया था। 5% कैसे है, अच्छा 10% को 10% निकाल लिया मैंने, किसका, इसका 500 का 50 आया, और 10 को अगर मेरे को पच-, 5 बनाना होता है तो डिवाइड बाय 2 करता हूं मैं, ठीक है, तो 50 आया, 50 डिवाइड बाय 2 25, तो 525 डायरेक्टली आंसर, ठीक है। वैसे मत करने लग जाना, 500 प्लस 5% ऑफ 500, ठीक है। अब क्या कहा गया उसने, बाय अप्रोक्सीमेटली कितने से डिक्रीज हो रहा है, तो बस ये तो बिल्कुल आसान हो गया ना, इसको x ले लिया, इसको y ले लिया हमने, तो x की वैल्यू कितनी हो गई तुम्हारी, 500 डिवाइडेड बाय 100, 5 वैल्यू आ गई, और y की वैल्यू कितनी हो गई तुम्हारी, 525 डिवाइडेड बाय 117, ठीक है। थोड़ा सा लेंदी वो है ये कैलकुलेशन, लेकिन कोई नहीं, हमारे को अपने आप को हर एक क्वेश्चन के लिए तैयार रखना है, ठीक है। तो ओल्ड, ओल्ड वैल्यू है हमारी कितनी, 5, और न्यू वैल्यू है कितनी इसकी। तो एक काम करते हैं ना, मैं देखता हूं अप्रोक्सीमेटली भी निकाल सकते हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं है उसमें, फिर पॉइंट्स में आंसर नहीं आएगा हमारे पास, ठीक है। तो आप सोचिएगा कि हमारे पास वैल्यू कितनी आएगी, फाइव, फाइव एक सौ सत्रह इंटू फाइव कर लेते हैं पहले, ठीक है, सेवन फाइव से थर्टी फाइव, ये थ्री है, फाइव एटी फाइव, ठीक है, फाइव एटी फाइव आ रही है। तो ओल्ड वैल्यू 5 माइनस का 525 माइनस का 117 इज इक्वल्स टू कितना आ गया, 585 माइनस 525 अपॉन 177, 117 कितना देगा, 60 देगा, राइट, 60 अपॉन 117। ये तुम्हारी वैल्यू डिक-, डिक्रीज हुई है, ठीक है। पहले तुम इतनी खरीदते थे, अब तुम इतनी खरीदते हो, तो कितनी कम खरीदते हो, ये है 60 बटा एक सौ सत्रह है, कितनी कम खरीदते हो। अब परसेंटेज डिक्रीज निकालनी है तुम्हारे को, जितनी मैं कम खरीदता हूं, जितनी मैं पहले खरीदता था, इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड, ठीक हो गया। तो 60 अपॉन 117 इंटू वन बाय, डिवाइड में है ना ये, तो इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, इंटू 100, ठीक है। तो इसको काटेंगे, 12 से जाएगा, 1200 बटा एक सौ सत्रह, बारह सौ बटा एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह, ठीक है। तो अब अप्रोक्सीमेटली ये कितना, 1 से तो जा ही रहा है, ठीक है, ठीक है, और कितना बच रहा है, 30 ना, तो इसको 0 तो देना पड़ेगा, तो 300 बनेगा, तो 10 पॉइंट कुछ आएगी वैल्यू, तो 10 पॉइंट, ये देखो ये तो आएगी नहीं, फिर ऑप्शन डी तो नहीं होगा, तो 10.300 है ना, और यहाँ पे हमने फाइव से किया था तो फाइव फिफ्टी फाइव आ रहा है, और टू से करेंगे तो आएगा तुम्हारा दो सौ चौंतीस आएगा ये, है ना, दो सौ चौंतीस ही आएगा, हाँ बिल्कुल सही है। तो ये वाली वैल्यू थर्टी फोर, थ्री टू जब ये फाइव है, टू फिफ्टी फोर आ रही है वैल्यू, तो हमारी ten point two is the right answer, ten point two, ten point two, ten point three is the right answer to this question. ठीक हो गया, समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी बताइएगा, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है इस क्वेश्चन में? ठीक है, थोड़ी सी कैलकुलेटिव था क्वेश्चन, लेकिन आप लोगों को करना तो है ही। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए। The price of the sugar has increased by 18%. A person want to increase the expenditure by 12% only. By what percent कितना है? सेम है, फटाफट लगाऊंगा क्वेश्चन अब मैं। ठीक है, एक्सपेंडिचर है आपका, रेट है इनटू क्वांटिटी, एक्सपेंडिचर है, रेट है इनटू क्वांटिटी। ठीक है, आपका क्या है, प्राइस इंक्रीज हुआ 18% से, तो 18% की इंक्रीज की वैल्यू कितनी होती है, अट्ठारह बटा सौ, ठीक है, नाइन बटा पचास। तो मैंने मान ली पुरानी वैल्यू पचास मान ली, न्यू वैल्यू कितनी हो जाएगी, फिफ्टी प्लस नाइन, फिफ्टी नाइन, ठीक है, fifty plus nine fifty nine. Quantity तुम्हें नहीं पता, लेकिन वो एक्सपेंडिचर बारह परसेंट से इंक्रीज करता है, तो बारह परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बारह बटा हंड्रेड, ये छह बटा पचास, ठीक है, छह बटा पचास। और इसकी वैल्यू अगर मैं बोलूंगा, या फिर इसको एक सौ बारह ही लिखते हैं, इसको सौ लिखते हैं पहले, सौ ही थी और ये थी तुम्हारी एक सौ बारह, तो इसकी वैल्यू तुम्हारी हो गई एक्स और ये वैल्यू वैल्यू हो गई वाई, तो एक्स की वैल्यू हो गई तुम्हारे पास टू, वाई की वैल्यू हो गई तुम्हारे पास एक सौ बारह बटा फिफ्टी नाइन। बस इन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालो, इन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालो, टू माइनस का one one two upon fifty nine, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा तुम्हारा सौ, एक सौ अठारह, वन वन एट माइनस का one one two upon fifty nine is equals to six by fifty nine. ये आपका डिफरेंस है, इससे कंफ्यूज मत हो जाना, इसलिए लिख देता हूं तुम्हारे लिए, ये तुम्हारे पास डिफरेंस है, ठीक है। तो six by fifty nine upon upon original थी टू वैल्यू इंटू हंड्रेड, इसको कैलकुलेट करते हैं फटाफट, six by fifty nine into का वन बाय टू इंटू का हंड्रेड, ये वाली वैल्यू हो गई थ्री, ये तीन सौ की वैल्यू हो गई तुम्हारी अपॉन फिफ्टी नाइन। अगर तुम्हारे को दिख रहा है ना तो कोई दिक्कत नहीं है। फिफ्टी नाइन किसके अप्रोक्सीमेटली है, फिफ्टी नाइन साठ के पा, पास है ना, फिफ्टी नाइन साठ के पास है, तो इसको मैंने अगर साठ मान लिया, अगर साठ के नीचे होता तो पांच से चला जाता ये, है ना, तो पांच से हल्का सा ऊपर ही होगा, पांच से बहुत हल्का सा ऊपर ही होगा, ठीक है। तो फाइव पॉइंट वन, ये चीजें, ये थोड़ा सा दिमाग ना तुम्हारे को एग्जामिनेशन में लगाना पड़ेगा। अब वहां पे ना मतलब बिल्कुल क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स की तरह ना कि आ, कितनी वैल्यू थी तीन सौ, तीन सौ था डिवाइडेड बाय फिफ्टी नाइन को इस तरीके से मत जचाने लग जाना, ठीक है, कि कितनी आएगी ये, राइट। तो इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। फिफ्टी नाइन किसके पास है, साठ के पास है, ऊपर तीन सौ बैठा है। अगर साठ के नीचे, तीन सौ के नीचे साठ होता तो पांच से भाग चला जाता वो, है कि नहीं है, राइट है, समझ में आ गई बात। चलो आगे बढ़ो फटाफट। अब देखो टाइप ई पे आ गए, क्या कह रहा है, the value of the machine depreciates every year by ten percent, हर साल घटती है दस परसेंट से। If its present value is पैंतीस हजार then the value of the machine after two years will be. एक मशीन का मूल्य दस प्रतिशत कम हो जाता है यदि इसका वर्तमान मूल्य पैंतीस हजार रुपए है तो दो वर्ष के बाद मशीन का मूल्य क्या होगा। हर साल दस परसेंट से कम हो रहा है, है कि नहीं, हर साल दस परसेंट से कम हो रहा है। तो देखो एक तरीका तो तुम्हारे पास मैं बताता हूं क्या है कि थर्टी फाइव थाउजेंड है, बड़ी सुंदर राइटिंग में लिखना है इसको, थर्टी फाइव थाउजेंड है, इसको तुमने डिक्रीज किया टेन परसेंट से, तो टेन परसेंट, अच्छा ये तो समझ नहीं पाओगे ना एकदम से तुम, ये देखो इसको इस तरीके से लिखना, थर्टी फाइव थाउजेंड एक साल के बाद कितनी होगी तुम्हारी, माइनस का ten percent of thirty five thousand, ये पहले साल के बाद की है, आफ्टर वन ईयर, है ना। तो थर्टी फाइव थाउजेंड को तुम लिखोगे ten percent of thirty five thousand, काटो इसे फटाफट, ठीक है, ये साढ़े तीन हजार आ गई, साढ़े तीन हजार है, पैंतीस हजार में से तीन हजार माइनस करोगे तो बत्तीस सौ, ठीक है, बत्तीस हजार, और पांच हजार और कम कर दूं तो साढ़े इकतीस हजार, ठीक है ना, साढ़े इकतीस हजार ये वाली वैल्यू आ गई, है कि नहीं, <clears throat> राइट। अब इसको फिर से फर्दर तुमने डिक्रीज किया, आफ्टर टू ईयर पूछा ना उसने, तो साढ़े इकतीस को टेन परसेंट से तुम और डिक्रीज कर रहे हो, माइनस का टेन परसेंट ऑफ ये है, इसे काटो तो थ्री वन फाइव जीरो है और थ्री वन फाइव डबल जीरो, ठीक हो गया। तो अब क्या कर रहे हो उससे, इससे इसे काटेंगे तो जीरो आएगी और यहां से काटेंगे फाइव आएगा, ये फोर है, फोर में से एक गया और ये टू है और टू एक सेकंड कुछ मिस्टेक हो रही है, इसको इस तरीके से लिख देते हैं, three one five double zero minus का थ्री वन फाइव जीरो, ये जीरो है, ये पांच आएगा, ये नौ है, नौ सॉरी चार है, चार में से एक गया तीन आएगा और ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट वैल्यू आएगी, ठीक है, two eight three five zero, अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास। Option A is the right answer, option A is the right answer to this question. लेकिन ऑब्वियसली यार this is not the right way to solve the question, है ना, ये एक तरीका नहीं है हमारे पास सॉल्व करने का, कंपटीशन में बैठे हम लोग, स्कूल में नहीं बैठे। मैं एक चीज तुम्हारे को बताता हूँ, एक चीज बताना, मेरे पे ना दस हजार रुपए हैं, एग्जाम्पल बोल रहा हूँ यार, बच्चे ना थोड़े से कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर दस हजार कहाँ से आ गए, उसने तो पैंतीस हजार बोले थे। एग्जाम्पल के तौर पे बोलता रहा हूँ मैं। मेरे पे दस हजार रुपए हैं, वो ईच ईयर डेप्रिशिएट होते हैं, डेप्रिशिएट होते हैं कितने से, लेट से <clears throat> कितना ले लेता हूँ, दस परसेंट से ही बोलता हूँ। तो मुझे बताओ find the value after three years, ठीक है, तीन साल के बाद मुझे बताओ। और दूसरा सवाल मैं ये कहता हूं, ये ईच ईयर इंक्रीज होते हैं, हर साल दस परसेंट से इंक्रीज होता है। तो फ-, मुझे बताओ find the value after three year. तीन दो क्वेश्चन है, मैं दोनों को बता दूंगा और इसके बाद तुम्हारे को कोई भी डाउट नहीं रहने वाला, ठीक है। तो देखा, अगर देखा जाए तो एक तो वही तरीका है इसको कि हर साल को बढ़ाओ, दस हजार है plus ten percent of ten thousand, ठीक है, तो दस हजार को बढ़ाओगे तो ये कुछ इस तरीके से बनेगा तुम्हारे पास। अब तुम्हारे को मैंने टेन परसेंट निकालना तो सिखाई दिया इसका, आंखों आंखों में निकाल सकते हो इसका टेन परसेंट। दस हजार को सौ से भाग करोगे तो बताओ एक हजार आ जाएगा। दस हजार को, सॉरी सौ से नहीं, दस से भाग करोगे तो दस हजार को दस से भाग करोगे तभी तो टेन परसेंट आएगा, तो कितना हजार आ जाएगी वैल्यू। तो दस हजार का दस परसेंट है कितना, एक हजार। तो एक साल बाद की वैल्यू कितनी होगी तुम्हारे पास, ग्यारह हजार हो गई, ठीक है। डिक्रीज हो रही है, सॉरी क्यों कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ मैं, मेरे को ये लगा, मैंने ये क्वेश्चन लिखा ना अभी, तो वही मैंने कर दिया इसमें, डिक्रीज हो रही थी, ठीक है। देखो टेन थाउजेंड, मैंने ये वाला क्वेश्चन करने लग गया था मैं, अभी मैं इसका आंसर दे रहा हूं मैं। टेन थाउजेंड माइनस का टेन परसेंट ऑफ टेन थाउजेंड है, तो दस हजार का है, दस हजार का टेन परसेंट कितना है भैया, एक हजार। तो दस हजार में से एक हजार खत्म हुए, कितनी बची वैल्यू, नौ हजार। मतलब कि स्टार्टिंग में दस हजार जो पैसा था वो सिर्फ और सिर्फ एक ईयर के एंड पे हो गया कितना, नौ हजार हो गया। दूसरे साल फिर दस परसेंट घटेगा। अब दस परसेंट किसका घटेगा, नौ हजार का घटेगा कि दस हजार का घटेगा? जो तुम्हारे हाथ में पैसा उसका ही तो घटेगा, और तुम्हारे हाथ में पैसा कितना है, नौ हजार। तो नौ हजार का दस परसेंट घटेगा, तो अब बताओ टेन परसेंट किसका है, नौ हजार का कितना होता है, डिवाइडेड बाय टेन, नौ हजार डिवाइडेड बाय टेन तो नौ सौ, तो इसको माइनस करोगे आप नौ सौ से, ठीक है, नौ सौ से, राइट। तो नौ हजार में से नौ सौ खत्म हुए तो कितनी वैल्यू आ गई तुम्हारे पास, इक्यासी सौ। ये हो गई वैल्यू तुम्हारी at the end of two year.
ठीक हो गया। अब फर्दर तुमने इसको घटाया कितना, दस परसेंट से। अब मुझे बताओ कि दस परसेंट तुम्हारा दस हजार का घटेगा, दस परसेंट तुम्हारा नौ हजार का घटेगा, या फिर दस परसेंट इक्यासी सौ का घटेगा? बताओ किसका घटेगा? जितना हाथ में पैसा है उतना ही के तो घटेगा। कितना पैसा है तुम्हारे हाथ में? इक्यासी सौ, तो इक्यासी सौ घटाओ <clears throat> तो माइनस अगर टेन करोगे तो इक्यासी सौ डिवाइडेड बाय टेन आठ सौ दस। जो बच्चा बोल रहा भैया सर टेन ऐसे कैसे कर रहे हो, अभी पांच मिनट पहले ही पढ़ा के आया हूँ, अभी पांच मिनट पहले ही पढ़ा के आया हूँ। तो इक्यासी सौ माइनस का आठ सौ दस कर दोगे तो जीरो जीरो, दस में से नौ एक गया दो, नौ, ये जीरो है, seventy two, seven two nine zero. जो तुम्हारे पास जिस चीज की वैल्यू दस हजार थी साल के स्टार्टिंग में, अब वो कितनी रह गई? बहत्तर सौ की रह गई। अब वो कितनी रह गई? बहत्तर सौ की रह गई। अब यही तरीका इसके अंदर है। दस हजार रुपए थे हमारे पे, उसको इंक्रीज किया गया तो दस हजार का इंक्रीज कितना हो रहा है? एक हजार। तो कितनी वैल्यू हो गई? ग्यारह हजार। अब ग्यारह हजार का दस परसेंट बढ़ेगा तो कितना है ग्यारह हजार का दस परसेंट? ग्यारह हजार डिवाइड बाय टेन, ग्यारह सौ। तो कितनी वैल्यू हो जाएगी? ग्यारह सौ प्लस दस हजार, ग्यारह हजार, बारह हजार सौ। अब बारह सौ, बारह हजार सौ का बढ़ेगा तुम्हारा दस परसेंट, बारह हजार सौ का बढ़ेगा तुम्हारा वन टू वन जीरो, तो ये वाली वैल्यू हो जाएगी one three three one zero, तो तेरह हजार तीन सौ दस, तेरह हजार तीन सौ दस। तो समझ रहे हो ना कि जब साल दर साल कोई वैल्यू घट रही है तो किस तरीके से घटेगी, और साल सॉरी अगर साल दर साल कोई वैल्यू बढ़ रही है तो किस तरीके से बढ़ेगी। ये चीज समझ में आ गई ना। तो बस अब देखो एक बहुत ही मेंटल जिंदगी वाला सवाल वो तरीका बताता हूं। तुम्हारे को टेन परसेंट का फ्रैक्शन पता है कितनी होती है? एक बटा दस होती है। अब फ्रैक्शन जब भी बढ़ती है, जब भी वैल्यू इंक्रीज होती है, कल वाले सेशन में मैंने बताया है कि आपकी न्यू वैल्यू होगी ten plus one eleven, eleven by ten हो जाएगी। ओरिजिनल वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास? ओरिजिनल वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास? दस हजार है। इंक्रीज होगी तो ten plus one eleven by ten, एक साल के बाद इतनी हो जाएगी वैल्यू। करके देख लो, इसे काटोगे एक हजार माइनस इंटू इलेवन, ग्यारह हजार। क्या सही है ऊपर की वैल्यू भी? दो साल के बाद भी टेन परसेंट ही बढ़ेगी, है ना, हर साल दस दस परसेंट बढ़ रही है। तो इसको देखोगे तो ग्यारह का square one twenty one, one twenty one का और दो, बारह हजार सौ, ठीक है।
और तीन साल के बाद भी इतनी हो जाएगी। तो इलेवन का क्यूब कितना होता है? वन थ्री थ्री वन और डिवाइडेड बाय ये करोगे तो one three three one zero, तेरह हजार तीन सौ दस। डायरेक्टली आंसर आएगा इससे, डायरेक्टली आंसर आएगा इससे। ये डिक्रीज के लिए भी है, ये डिक्रीज के लिए भी है। कितनी वैल्यू थी प्यारे बच्चों? बोलोगे सर जी दस हजार थी, ठीक हो गया। अब लेकिन डिक्रीज हो रही है ये, तो दस से कम होगी value fraction. Ten minus one, ten minus one, nine by ten पहले साल करते हुए रहना चाहे, दूसरे साल भी ten nine minus nine upon ten, तीसरे साल भी नाइन अपॉन टेन। किसे काटो, तीन कटेंगे ना, और नाइन का क्यूब कितना होता है तुम्हारा सेवन ट्वेंटी नाइन, और एक कितना हो गया तुम्हारा जीरो। लो देख रहे हो सेम आंसर। अब तुम खुद बता दो ये वाला बच्चा बड़ी यूनिवर्सिटी में जाके जाने के लायक है कि ये वाला बच्चा? तुम खुद बताओ अपने दिल पे हाथ रख के। इसी वजह से कह रहा हूं कि आपको अपने आप को, आपको अपने आप को, मैं शब्दों में गलत नहीं बोल रहा हूं, सही बोल रहा हूं, आपको अपने आप को अपग्रेड करना पड़ेगा, ठीक है, तभी जिंदगी में ना कुछ बड़ा हासिल कर पाओगे, नहीं तो ऐसा ही रह जाएगा कि यार ठीक है सर जो क्वेश्चन है मैं वैसे ही करता रहूं। राइट, क्लियर हो रही है चीजें? चलो अब मैं इस क्वेश्चन को देखो कितना धुआंधार तरीके से सॉल्व करा दूंगा। ये कर लिया था तुमने क्वेश्चन सॉल्व, अब देखो ये कॉन्सेप्ट अगर तुम्हारे दिमाग में है ना, तो क्या है तुम्हारे पास पैंतीस हजार है तुम्हारे पास वैल्यू, ओरिजिनल वैल्यू है पैंतीस हजार। अब क्या हो रहा है, हर साल दस परसेंट से डेप्रिशिएट हो रही है। कितने साल तक? दो साल तक। तो दस परसेंट से डेप्रिशिएट हो रही है तो वन बाय टेन वैल्यू हो गई। तो ten minus one nine by ten, कितने साल तक? दो साल तक थी, तो नाइन बाय टेन, जीरो से जीरो कटेगा, नाइन नाइन से हो गया तुम्हारे पास एट्टी वन, और इंटू का पैंतीस, ये फाइव है और फाइव एट ज़ा फोर्टी इंटू थ्री और ट्वेंटी फोर, ये पांच आएगा, ये तीन आएगा, ये आठ आएगा, दो, two eight three five zero, अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास, अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास। बताओ ये है मेंटोस जिंदगी है ना, जो तुम पहले खाया करते थे। अब ये देखो इसमें कितनी मेहनत है और इसमें देखो क्या धुआंधार आंसर आ गया। इसी वजह से कह रहा हूं, चाहे अभी थोड़ी सी दिक्कत हो रही हो, थोड़ा सा टाइम लग रहा हो, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगा लो, एग्जामिनेशन में इतना मजा आएगा ना। और मैं सच बता रहा हूं, जब बच्चे ना थोड़ा सा संभलना शुरू करेंगे ना बोर्ड्स के बाद कि भैया अब बोर्ड्स खत्म हो गए, अब पढ़ना शुरू करता हूं, तुम बिल्कुल ही एक्सट्रीम पे खेल रहे होंगे, वहां पे क्वेश्चन देखते ही आंसर दे रहे होंगे तुम, और वो बच्चे सीख रहे होंगे। इसी वजह से कह रहा हूं अभी टाइम है, मेहनत कर लो, चीजों को समझ लो, समझ जाओ। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, the population of the town is 80,000, it decreases by 8% in the first year and increases by 5% in the second year. What will be the population of the town at the end of the 2 year? एक शहर की जनसंख्या 80,000 है, ये पहले वर्ष में 8% कम हो जाता है और दूसरे वर्ष में 5% बढ़ जाता है। दो वर्ष के अंत में शहर की जनसंख्या क्या होगी? कुछ नहीं करना इस वाले केस में, उस वाले लंबे मेथड से नहीं करना। इसकी वैल्यू कितनी होती है तुम्हारे पास 8% की, तुम्हारे को पता होनी चाहिए, नहीं पता तो 8% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय 100 कर दो। 4 के टेबल में ये कितना आएगा, 4 टू ज़ा और 4 फिफ्टी ज़ा, ये आएगी तुम्हारे पास 1 बाय फोर ज़ा एट और 4, अबे क्या हो रहा है, I am really sorry, क्या कर रहा हूँ मैं, ये 100 से डिवाइड कर दो, ये 4 के टेबल में 4 टू ज़ा 4 ट्वेंटी फाइव ज़ा, टू बाई ट्वेंटी फाइव वैल्यू आ रही है, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5% की वैल्यू, 5% की वैल्यू हो जाएगी 1 बाई ट्वेंटी, ठीक हो गया। टू बाई ट्वेंटी फाइव और फाइव बाई ट्वेंटी, अस्सी हज़ार रुपये मेरे पास ओरिजिनल वैल्यू थी, एट्टी थाउजेंड रुपीज मेरे पास ओरिजिनल वैल्यू थी। अब क्या हुआ कि पहले डिक्रीज हुई, ठीक है, पहले डिक्रीज हुई फोर टू ज़ा एट है ना, हाँ, अब पहले डिक्रीज हुई और फिर इंक्रीज हुई, तो 25 माइनस का 2, 25 माइनस का 2, <clears throat> तो 25 माइनस का 2 क्यों हो रहा है, क्योंकि डिक्रीज हो रही है, तो 25 माइनस का 2 कितनी हो गई, 23 डिवाइड बाय 25 हो रही है, इनटू का अब क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, अब क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, तो 20 प्लस 1 21, 20 प्लस 1 21 डिवाइडेड बाय 20, 20 प्लस 1 डिवाइड बाय 20, 0 से 0 कटेगा, 2 से कटेगा 2 4 ट्रिपल जीरो, अब ये कटेगा तुम्हारा 16 से 160, ठीक है जी। अब करो इसे मल्टीप्लाई फटाफट, 21 और इसको मल्टीप्लाई करना है, पहले 21 इंटू, देखो दो तरीके होते हैं करने के, 21 को एक तो इस तरीके से कर दो 21 इंटू 23, नहीं तो दूसरा देखो क्या है, तुम अगर देखना चाहो तो 21 है इंटू है 23 है ना, 23। अब इस 23 को मैं क्या उस तरीके से लिख सकता हूं क्या, इस 23 को मैं इस तरीके से लिख सकता हूं 21 प्लस 2, बोलो आया ना, बोलो आया ना। अब एग्जामिनेशन में ना यही तरीके सीखने हैं हमें। अब 21 है, 21 इंटू 21, 21 का स्क्वायर सभी पूरी जनता को पता है 441 होता है, और फिर मल्टीप्लाई करोगे 21 इंटू 2 42, ठीक है जी, इसे ऐड कर दो, ये तीन है, ये आठ है और चार, चार सौ तिरालीस, फोर एट्टी थ्री। इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना आ गया तुम्हारे पास, फोर एट्टी थ्री। ठीक हो गया, तो वन सिक्सटी इंटू का फोर एट्टी थ्री, ठीक है, फोर एट्टी थ्री है। अब देखो इसको फोर एट्टी थ्री है, अब इसको भी ना देखो इंटू सिक्सटीन ऐसे कर सकते हो, नहीं तो दूसरा तरीका और है, फोर ओरली कैसे करना है मैं तोड़ के दिखा रहा हूँ, नहीं तो ये दिमाग में चलेंगे तुम्हारे क्वेश्चन सारे। चार सौ तिरासी को दस से मल्टीप्लाई करने में क्या पेन उठा सक, उठाने की जरूरत है तुम्हें, बताओ। चार हजार तीन आठ सौ अस्सी लिखोगे, चार हजार आठ सौ तीस, सॉरी चार हजार आठ सौ तीस। अब सिंगल डिजिट है ये, सिक्स सिक्स थ्री जा एटीन कैरी गया, एट सिक्स जा फोर्टी एट, फोर्टी नाइन, और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और चार ट्वेंटी एट। तो यहाँ पे आठ आया, नौ तीन बारह आया, आठ आठ सोलह एक सत्रह, चार दो छह और सात, seven seven two eight, seven seven two eight और एक जीरो था ही, seven seven two eight zero. इसी वजह से कहता हूँ रेगुलर क्लास के अंदर आओगे हर एक चीज सीखेंगे, कैलकुलेशंस भी सीखेंगे कि जिससे हम लोगों को एग्जामिनेशंस में किस तरीके से हेल्प आउट हो, ठीक है ना। हर एक बच्चे को मैं बार बार यही कहने की कोशिश करता हूं, अगर आप अभी भी बीच के अंदर आए हो ना सेशन के अंदर, तो प्लीज थोड़ा सा ना फ्लो में पढ़ने की कोशिश करो, है ना। बीच में अगर आप पिक्चर हॉल में भी घुसोगे ना तो पूरी पिक्चर समझ नहीं आने वाली, तो ये तो तब भी गणित है यार, है ना, ये तब भी मैथ्स है, तो बीच में कैसे समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो प्लीज आप लोग पूरा पढ़ें, मेहनत करें, और हर एक बच्चे को मैं बोलूंगा, जिस भी बच्चे को ना जेन्युइनली समझ में आ रही है ना चीजें, तो प्लीज कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए, और लोगों को हेल्प होती है। आप लोग अगर कमेंट बॉक्स में बताते हैं ना कि यस इस सेशन में ना बहुत ज्यादा फायदेमंद चीजें पढ़ाई जा रही हैं, पढ़ाई जा रही हैं, और जो बच्चों, जो बच्चे सच में जेन्युइनली ढूंढ रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, वो डेडिकेटेड है अपनी पढ़ाई के लिए, उन्हें पता नहीं चल पाते इन सेशंस के बारे में, तो आप लोगों के कमेंट उन बच्चों तक पहुंचेंगे, वो हेल्प करेंगे बच्चों को कि यस कि इन सेशंस में बहुत अच्छी पढ़ाई हो रही है, और वो इस चीज से बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा उन लोगों को, राइट। तो चलिए इन क्वेश्चंस को भी देखेंगे। अब क्या कह रहा है, वन ईयर अगो, एक साल पहले क्या है, the population of the village एक साल पहले बहत्तर हजार थी, due to the migration it decrease by eight percent every year, find the current. दो साल पहले थी ये, दो साल पहले थी, एक साल पहले, इसमें वन ईयर है, अच्छा वन ईयर ही है, सॉरी, ठीक है, मैं वही सोच रहा था, ठीक है, वन ईयर ही है। वन ईयर, एक साल पहले एक गांव की जनसंख्या बहत्तर हजार थी, माइग्रेशन के कारण इसमें हर साल आठ परसेंट की कमी आती है। गांव की कितनी खत्म, एक ही एक ही बार है, आठ परसेंट का फ्रैक्शन अभी निकाल दिया, दो बटा पच्चीस होता है, है ना। नहीं समझ में आया तो आठ बटा सौ करेंगे, फोर से कटेगा फोर और टू और फोर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, दो बटा पच्चीस। हर साल, एक साल पहले लेट से ये मैंने मान लिया कि ये है दो हज़ार तेईस चल रहा है, इसकी तुम्हें जनसंख्या निकालनी है, लेकिन तुम्हारे को पता है दो हज़ार बाईस में कितनी थी, बहत्तर हजार, seventy two thousand, seventy two thousand थी, ठीक है ना। यहां से ये इसको निकालनी है, तो बस डायरेक्टली करेंगे सेवेंटी टू थाउजेंड इंटू का पच्चीस प्लस टू या फिर पच्चीस माइनस टू, बताओ ट्वेंटी फाइव प्लस टू की ट्वेंटी फाइव माइनस टू डिक्रीज हो रही है तो ट्वेंटी फाइव माइनस का टू, ठीक है ना। तो twenty five, twenty three upon twenty five, five से काटते हैं, फाइव फाइव जा, इसे काटेंगे फाइव वन जा फाइव, ठीक है, फाइव फोर जा और ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी और डबल जीरो, फाइव बचा है, फाइव टू जा, फाइव टू, फाइव टू जा टेन, फिर फोर बचेगा, फाइव एट जा, फाइव एट जा zero, two eighty eight upon two eighty eight into three, two eight eight zero. अब तुम्हारे को समझ में आ रहा होगा तेईस को कैसे करेंगे, बीस और तीन, ठीक है, ट्वेंटी प्लस थ्री। क्या टू से मल्टीप्लाई करने में तुम्हारे को किसी भी चीज में पेन उठाने की जरूरत होती है क्या? टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन, सेवनटीन, टू टू जा फोर, फाइव और एक जीरो चुपचाप चिपका दो इसमें, ठीक है। इसका चिपकाया, इसका नहीं अभी चिपकाया, ठीक है, ट्वेंटी का। अब थ्री से कर दो, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा twenty four, twenty six, three to जा सिक्स, सेवन एट, तो ये आ गई फोर, दो दो आठ आठ सोलह और छः, ठीक है, और एक जीरो इसकी थी छियासठ, छियासठ हजार दो सौ चालीस, छियासठ हजार दो सौ चालीस, छियासठ हजार दो सौ चालीस। क्या आप लोगों को ये तरीके भी आते हैं ना, और उसके बाद भी कैलकुलेशन में अगर तुम टाइम लगा रहे हो तो तुम सही में एक स्टेप पीछे हो रहे हो अपने सिलेक्शन के लिए खुद ही, ठीक है। तो इसी वजह से कह रहा हूं चीजों को समझो, थोड़ा सा सीखो और प्रैक्टिस करनी है भाई, ठीक है ना, प्रैक्टिस करनी है। तो निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते इस क्वेश्चन को? The population of the city increased thirty percent first year, पहले साल तीस परसेंट से बढ़ी, फिर पंद्रह परसेंट से घटी। इफ द प्रेजेंट पॉपुलेशन इतना है तो कितनी है दो साल पहले की, ठीक है। एक शहर की जनसंख्या पहले वर्ष तीस साल से बढ़ी और अगले वर्ष पंद्रह परसेंट से घट गई। यदि वर्तमान जनसंख्या ग्यारह हजार पचास है तो दो वर्ष पहले की जनसंख्या कितनी थी? दो वर्ष पहले की जनसंख्या मैंने कह दी भैया, दो वर्ष पहले की जनसंख्या थी एक्स, एक्स थी। थर्टी परसेंट का कितना होता है? थ्री बाय टेन, ठीक हो गया। फिफ्टीन परसेंट का तीन बटा बीस होता है, जिसको नहीं पता वो निकाल सकता है। पंद्रह है, तीन से काटोगे, पा-, पांच से काटोगे, तीन बटा बीस आ गया, ठीक है। अब क्या होता है, इंक्रीज हो रही है तो टेन प्लस थ्री या ten minus three, ten plus three या टेन माइनस थ्री, इंक्रीज हो रही है ना, तो प्लस का होगा थर्टीन बाय टेन, ठीक हो गया। फिर डिक्रीज हो रही है तो ट्वेंटी प्लस थ्री की ट्वेंटी माइनस थ्री, डिक्रीज है तो ट्वेंटी माइनस का थ्री, सेवनटीन बाई ट्वेंटी, और उसके बाद ये सारे काम के बाद ना हो गया है वो ग्यारह हजार पचास, वन वन जीरो फाइव जीरो, वन वन जीरो फाइव जीरो, ठीक है। तो बस अभी करते हैं। जब भी ना देखो जनरली ना, जनरली ना अगर कभी भी कुछ ऐसी वैल्यू आ जाए ना तो इसका मतलब, और प्राइम नंबर है, देखो तेरह भी प्राइम नंबर है, सत्रह भी प्राइम नंबर है, तो कहीं ना कहीं कटेंगी वैल्यूज, ठीक है, क्योंकि देख रहे हो आंसर्स भी हमारे पास बिल्कुल पॉइंट्स में नहीं है, तो कहीं ना कहीं कटेंगे, तो काटने की कोशिश पूरी की पूरी करेंगे हम लोग, ठीक है। One one zero five zero into का दस है, इंटू का बीस है, अपॉन का है तेरह, इंटू का है सत्रह, ठीक है। चलो तेरह से खेलते हैं पहले, ठीक है। चलो थर्टीन है, थर्टीन, अ, कितना आएगा, थर्टीन फाइव जा होता है तुम्हारा पैंसठ, थर्टीन एट जा होता है तुम्हारे पास कितना बताओ, आ, कितना, अस्सी और चौबीस, एक सौ चार है ना, थर्टीन एट जा आएगा, एक सौ चार है, सिक्सटी फाइव, ये फाइव से कट गया और ये जीरो, ठीक है ना। देखो पूरा कट गया, मैं वही कह रहा था कि पूरा का पूरा कटेगा। सेवनटीन फाइव जा होता है पिचासी, तो देखो पचास कट गया, तो कितनी वैल्यू आ गई, five five fifty into two सौ, और एक जीरो इसका, एक जीरो इसका, दस हजार, दस हजार इज द राइट आंसर। क्या इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस को तुम इतने आसानी से जो निकाल पा रहे हो, क्या बिना भी, बिना प्रैक्टिस के कर सकते हो? नहीं कर सकते ना, हम्म, नहीं कर सकते ना यार। और देखो ये रिक्वायरमेंट है एग्जामिनेशन की, एग्जामिनेशन की रिक्वायरमेंट है, मन, मैं मन से नहीं कर रहा कि मेरा मन आया कि आज उठाऊं, आज ये वाले क्वेश्चन कराऊँगा, ऐसे ऐसे करता हूं तरीके से बच्चों को परेशान करता हूं, नहीं, ये रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इस लेवल तक तुम्हारे को जाना है, इस लेवल तक तुम्हारे को पढ़ना है, और तभी होगा सिलेक्शन अगर तुम्हारे को सही में टॉप नॉच कॉलेज में जाना है तो। और समय है अभी हमारे पे, है ना, हमारे पे समय अभी है, इसी वजह से हम लोग अच्छी तरीके से पढ़ने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे। क्या कहा, the population of of a town is छत्तीस हजार, if it is increasing at a rate of इतना। अच्छा मुझे एक बात बताओ, जिसने कल वाली क्लास देखी है, sixteen two by three percent कितना फ्रैक्शन होता है? Sixteen two by three percent किसका फ्रैक्शन होता है? एक बटा छह का। Sixteen two by three percent किसका फ्रैक्शन होता है? एक बटा छह का, ठीक है। Then what will be its population two years hence, मतलब दो साल बाद। एक शहर की जनसंख्या छत्तीस हजार है, यदि ये प्रतिवर्ष सोलह से ही दो बटा तीन प्रतिशत की दर से बढ़ती है तो दो वर्ष बाद इसकी जनसंख्या क्या होगी। अब देखो यहाँ पे ना बच्चे फंस जाएँगे जो बोल रहे हैं ना कि सर आप फालतू जो भी पढ़ा रहे हो पढ़ाते रहो, लेकिन मेरे को जो मेरे क्लास टीचर ने छठी क्लास में पढ़ा दिया था मैं तो वही चीज करता रहूंगा या करती रहूंगी। अब एक बात बताओ यार, ये जिंदगी में ना इतना बड़ा दुख दे देगा ना ये, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, फिफ्टी फिफ्टी बाई थ्री परसेंट है ये, fifty by three percent of छत्तीस हजार। निकालते रहना इसे, ठीक है, घर चले जाना एग्जामिनेशन के बाद भी, और फिर उसके बाद आराम से घर में बैठ के निकालना, ठीक है। कितनी डिफिकल्ट कैलकुलेशन हो गई है। और वहीं पे देखो जो हमने मेंटोर जिंदगी जीने की ठान ली है वो क्या है कि छत्तीस हजार है, हर साल बढ़ रही है एक बटा छह से, साढ़े सोलह हजार, साढ़े साढ़े sixteen two by three percent को एक बटा छह बोल दी तो सोलह हजार है, सॉरी छत्तीस हजार है, बढ़ रही है, है ना, बढ़ रही है, है ना, ठीक है, बढ़ रही है। तो सिक्स प्लस वन होगी कि सिक्स माइनस वन होगी? सिक्स प्लस वन होगी कि सिक्स माइनस वन होगी बताओ? सिक्स प्लस वन, तो six plus one seven by six into seven by six. अब <coughs> काटो इसे, सिक्स सिक्स जा सिक्स वन जीरो जीरो जीरो, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और एक दो तीन, बस ये देखो कितना प्यारा सा आंसर आ गया, ये वाला ऑप्शन सी, ये नहीं है। बस आप खुद सोच लो कि क्या ये वाले बच्चे की जिंदगी आसान रहेगी एग्जामिनेशन में कि इस वाले बच्चे की रहेगी। खुद दिल पे हाथ रख के बताना इस चीज का आंसर, ठीक है। चीजें समझ में आ रही हैं तो प्लीज बच्चों मैं आप सभी से यही दरख्वास्त करूंगा, do leave a comment in the comment box, उससे थोड़ा सा अप्रिशिएशन मिलता है, ठीक है। आप लोग अगर प्यार देते हैं तो हर एक सेशन में ना अच्छा लगता है कि हाँ कि और थोड़ी मेहनत करते हैं और थोड़ा अच्छा कंटेंट लेके आते हैं और, और आप लोगों को आपकी, अ, जो कंफर्ट जोन है उससे निकालने की कोशिश करते हैं, राइट। तो प्लीज आप लोग अपने, अ, कमेंट्स भी अच्छे अच्छे जो भी हैं, जो भी आपके कमेंट्स हैं वो जरूर दिया कीजिए, ठीक है। बढ़े आगे, क्या कह रहा है, in an examination 53% of the candidates failed in science, science में फेल हुए 53, 48 फेल हुए Mathematics में और 40% ऐसे हैं जो कि दोनों में फेल हुए हैं। What percent passed in both the examination? एक परीक्षा में 53 उम्मीदवार विज्ञान में और 48 गणित में अ-, अनुत्तीर्ण हुए। यदि 40% दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए हो जाते हैं तो दोनों विषयों में कितने प्रतिशत अनुत्तीर्ण हुए? ओके आ जाओ, साइंस है ये, साइंस है ये वाला, और, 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 और क्या है, Mathematics ये है, ठीक है, Mathematics ये है। तो Mathematics में <coughs> Mathematics में इन एन एग्जामिनेशन में, ठीक है, तो साइंस में कितने परसेंट फेल हुए? 53%। साइंस में कितने परसेंट फेल हुए? 53%। Mathematics में कितने फेल हुए?
48%। अब क्या हुआ, बोथ में, दोनों में कितने फेल हुए, 40%, ठीक है। <coughs> बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर मतलब क्या हुआ, ऐड करके तो 100 से ज्यादा आ रहा है। देखो जो 53% बच्चे फेल है ना साइंस में, तो साइंस साइंस सब्जेक्ट में 53% बच्चे फेल हैं। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स में 48% बच्चे फेल हैं, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे भी तो होंगे जो साइंस और मैथ्स में दोनों फेल होंगे, है कि नहीं? कुछ ऐसे बच्चे भी तो होंगे जो दोनों में फेल होंगे, साइंस में भी फेल होंगे और मैथ्स में भी फेल होंगे। वो कितने परसेंट बच्चे हैं? 40%। <coughs> तो बताना, साइंस में 53% फेल हैं और 40% दोनों में फेल हैं, तो स्पेशली साइंस साइंस में कितने बच्चे फेल होंगे फिर? 53 माइनस का 40, 13%। Mathematics में 48% बच्चे फेल हैं और दोनों में 40% फेल हैं, तो सिर्फ और सिर्फ Mathematics में कितने बच्चे फेल होंगे? आप बोलोगे सर 8%। बस अब मुझे बता दो कि ये जो वैल्यू आई है तेरह चौदह तेरह चालीस और आठ, ये ऐसे होंगे कि जो एटलीस्ट वन में, कम से कम एक में तो फेल है ही है। तेरह परसेंट बच्चे सिर्फ साइंस में फेल हैं, चालीस परसेंट बच्चे साइंस और मैथ्स दोनों में फेल हैं, और आठ परसेंट बच्चे मैथ्स में फेल हैं। तो ये तेरह प्लस अट्ठा, तेरह प्लस चालीस प्लस आठ, <clears throat> तेरह प्लस चालीस प्लस आठ, कितनी वैल्यू हो गई तुम्हारी बताओ? फोर्टी एट और तीन इकसठ, सिक्सटी वन परसेंट जनता ऐसी होगी, सिक्सटी वन परसेंट जनता ऐसी होगी जो कि किसी ना किसी में तो फेल है ही, एटलीस्ट एक सब्जेक्ट में तो फेल है ही, एक में भी हो सकते हैं, दो में भी हो सकते हैं, है ना, एक में भी हो सकते हैं, दो में भी हो सकते हैं। क्या समझ में आ गई? तो बची हुई जनता किसी में भी फेल नहीं होगी, तो सौ में से इन सिक्सटी वन को मैंने माइनस कर दिया, थर्टी नाइन परसेंट। सौ में से इन सिक्सटी नाइन को मैंने माइनस कर दिया, ये थर्टी नाइन परसेंट आ गया। क्या आंसर समझ में आ गया क्या? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? In an office fifty five percent person like tea, पचास पचपन परसेंट लाइक करते हैं टी को, सिक्सटी परसेंट करते हैं कॉफी को, एंड फोर्टी फाइव परसेंट करते हैं बोथ को। Then what will be the percentage of the person who like at least one drink? एक कार्यालय में पचपन परसेंट व्यक्ति चाय पसंद करते हैं, साठ परसेंट व्यक्ति कॉफी पसंद करते हैं और पैंतालीस दोनों पसंद करते हैं। <coughs> तो दो, तो कम से कम एक पेय पसंद करने वाली व्यक्तियों की प्रतिशत ज्ञात कीजिए। बताओ, ठीक है, ये बताओ, है ना।
क्या है केस? इस वाले केस में मैंने बोल दिया ये कॉफी वाला है, ये टी वाला है, ठीक है, ये टी वाला है। फिफ्टी फाइव परसेंट करते हैं टी को पसंद, राइट, फिफ्टी फाइव करते हैं टी को पसंद, सिक्सटी परसेंट करते हैं कॉफी को, सिक्सटी परसेंट करते हैं कॉफी को पसंद, फोर्टी फाइव करते हैं दोनों को पसंद, ठीक है, फोर्टी फाइव करते हैं दोनों को पसंद, ऐसे हैं, मतलब कि वो कॉफी भी पसंद करते हैं, चाय भी पसंद करते हैं, ठीक है। तो बताना सिर्फ और सिर्फ कॉफी कितने पसंद करते होंगे, सिर्फ और सिर्फ कॉफी कितने पसंद करते होंगे, sixty minus forty five fifteen percent, और fifty five minus forty five ten percent. तो ये जो है fifteen plus forty five plus ten, कितनी वैल्यू हो गई ये sixty, sixty plus ten seventy. ये सेवेंटी परसेंट ऐसी जनता है जो कि लाइक करती होगी एटलीस्ट एक वन थिंग, कम से कम एक चीज को तो पसंद करती होगी, या तो चाय को करती होगी तो कॉफी को करती होगी। और यही है सेवेंटी परसेंट जनता। यही आंसर था, यही आंसर था आपका। क्या समझ में आ रही है बातें? बोलो हाँ या ना, <laughs> ना भी बोल सकते हो, ठीक है, बोलो हाँ या ना, बताओ, क्लियर हो रही है चीजें? अच्छा अब इस, इस क्वेश्चन को देखो। In an examination 47 pass in science and 51 failed in mathematics, ठीक है, if 42 failed in both the subjects. अच्छा बस कुछ नहीं है ना, साइंस का पास दिया हुआ है, तो बताओ साइंस में फेल कितने होंगे? 100 में से इसको माइनस किया 53, तो मैं क्या कह सकता हूँ कि 53 फेल इन साइंस, 53 फेल इन साइंस है, ठीक है, 53 फेल इन साइंस है, ठीक है, 53 क्या है, ये साइंस का बोल दिया मैंने, और ये क्या है Mathematics. 53 फेल इन साइंस है, ठीक है, 53 फेल हो गए साइंस के अंदर, 51 फेल हुए Mathematics के अंदर, और 42 फेल हुए बोथ में, 45 फेल हुए बोथ में।
सॉरी बयालीस। तो साइंस में सिर्फ और सिर्फ साइंस में कितने फेल हुए, ये क्वेश्चन कर लिया गया नहीं, ऐसा ही किया था लेकिन, और इसको करेंगे कितना आएगा, ये नाइन आएगा, ठीक है। उसके बाद हल्की values, what is pass in both the subjects, तो बताओ <clears throat> इन दोनों, इनको ऐड करो, ग्यारह और नौ बीस बासठ, सिक्सटी टू ऐसे होंगे जो कि फेल होंगे एटलीस्ट वन में, सिक्सटी टू ऐसे होंगे जो कि फेल होंगे ओनली वन में, ठीक है। तो इनको ऐड करके आया है सिक्सटी टू, तो बस hundred minus sixty two, hundred minus का sixty two, that is equal to thirty eight percent, six thirty eight percent is the right answer to this question. क्या बालकों को समझ में आ रहा है? बता दो जल्दी, समझ में आ रही हैं चीजें? कोई रॉकेट साइंस पढ़ रहे हैं इसमें? इस चीज में ऐसा कुछ है ऐसा कि कुछ समझ नहीं आ रहा? हर एक चीज डेटा गिवन है, बस कर, लिखने का रिप्रेजेंटेशन मैं आपको समझा रहा हूं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम है इसमें? अब आ जाओ इलेक्शन में। In an election two candidates participated, winner got sixty percent votes and won by six thousand votes, find the total number of the votes. एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया, विजेता को साठ परसेंट वोट मिले और वह साठ, छह हजार वोटों से जीत गया, ठीक है। तो देखो दो ही वोटर्स हैं, वोटर ए है और वोटर बी है, वोटर ए है और वोटर बी है। अब मैंने कह दिया कि ये जो आपका पार्टिसिपेंट ए है ना, ये विनर है आपका, इसको कितने परसेंट वोट मिले? सिक्सटी परसेंट। अच्छा एक बात बताओ कि दो ही लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं इलेक्शन में, एक को साठ परसेंट मिल गए तो दूसरे को कितने मिलेंगे बताओ? दूसरे को कितने मिलेंगे? एक को साठ परसेंट मिल गए तो चालीस परसेंट। इसमें कोई बहुत बड़ी बात तो बता नहीं दी मैंने, ये फोर्टी परसेंट आगे वोट्स आए ना। अब मैंने इसको घोषित कर दिया था ना ए को, ए इज द विनर, तो मुझे बताना ए विनर बना कितने परसेंट वोट से? बीस परसेंट वोट से। बोलो हाँ या ना? इसको साठ परसेंट मिले थे, इसे चालीस परसेंट मिले थे, ए वोट कितने वोट से विनर बना? बीस परसेंट वोट से। और क्वेश्चन में क्या कहा गया, वो, वो विनर बना है छह हजार परसेंट से, तो मैं कह सकता हूं क्या कि बीस परसेंट की वैल्यू कितनी है? छह हजार है। बस यूनिटरी मेथड, एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? छह हजार डिवाइडेड बाय ट्वेंटी, तो इसे काटेंगे तो कितनी वैल्यू? तीन सौ। और एक परसेंट की वैल्यू ये है तो वन परसेंट की वैल्यू कितनी होगी? ये तीस हजार। तीस हजार लोगों ने वोट दिया होगा। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। क्या इसमें कोई बहुत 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 डिफिकल्टी है क्या? कुछ भी बात है इसमें? नहीं है ना। बस एक चीज सिखा सकता हूं इसमें मैं तुम्हें कि इसको देखो, ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू है, ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू है कितनी? सिक्स थाउजेंड ये यूनिटी मेथड करने की भी जरूरत नहीं, ओरली कर सकते हो इस क्वेश्चन को। ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू कितनी होती है फ्रैक्शन की अगर मैं बात करूं, ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटा पांच, ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटा पांच। तो एक की वैल्यू अगर ये है सिक्सटी सिक्स सिक्स थाउजेंड, तो फाइव की वैल्यू निकालनी थी। वन की वैल्यू अगर सिक्स थाउजेंड है तो फाइव की वैल्यू कितनी होगी? सिक्स फाइव थर्टी, तीस हजार, खत्म। इसको यूनिटरी से भी नहीं करना था तुम्हें, अगर तुम्हारे को फ्रैक्शंस की थोड़ा सा भी ज्ञान है तो। फ्रैक्शंस का भी ज्ञान है, कल ही कराया है मैंने। ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू होती है तुम्हारी सिक्स थाउजेंड, ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू होती है वन बाय फाइव, और ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू दी है सिक्स थाउजेंड। तो वन बाय फाइव का मतलब क्या हुआ कि वन की वैल्यू सिक्स हंड्रेड है, सिक्स थाउजेंड है, तो फाइव की वैल्यू कितनी होगी? थर्टी थाउजेंड। आती है बात समझ में, ठीक है, नहीं तो आप इसको भी इस तरीके से कर सकते हो। An election there were an election at an election there were two candidates, A got 38% vote and lost by 7200 votes. The total number of the valid votes is how much? एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार को 38% वोट मिले और वह बहत्तर सौ वोटों से हार गया। वैध मतों की कुल संख्या क्या है? <clears throat> ठीक है, ए है बी है। ए को मिला 38% वोट, तो बी को कितना मिलेगा बताओ? 62, 62। तो ये विनर ये होगा ना, और ये लूजर होगा, बोलो हाँ है ना, ये विनर होगा, ये लूजर होगा। ये कितने से हारा, ये कितने से हारा बताओ? इन दोनों के बीच का अगर डिफरेंस निकालोगे तुम तो चालीस, बाईस और दो चौबीस, ट्वेंटी फोर परसेंट से हारा ये, ट्वेंटी फोर परसेंट से हारा। ट्वेंटी फोर परसेंट की वैल्यू कितनी है? सेवेंटी टू हंड्रेड है। वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी तुम्हारे पास? Seventy two hundred divided by twenty four, ठीक है, ट्वेंटी फोर थ्री जा होता है तुम्हारे पास सेवेंटी टू, तो ये आ गई। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ये है तीस हजार आंसर इसका, तीस हजार आंसर इसका भी है। क्या हर एक बच्चे को समझ में आ रही है चीज? कोई दिक्कत कोई परेशानी, आगे बढ़ते रहेंगे ना? चलो आ जाओ इसमें। In an election two candidates were participated, winner got 60% votes and one by, ये सेम है यार, सेम क्वेश्चन है बिल्कुल। विनर को मिला 60% और इससे गया तो ए को मिला होगा 60, बी को मिला होगा 40, दोनों के बीच में कितना है 20 की वैल्यू, 20 की वैल्यू कितनी है 4200, इसको 5 से मल्टीप्लाई कर दो, क्या है टोटल नंबर ऑफ the votes है फाइव टू टेन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, इक्कीस हजार, खत्म। अगर जिसको समझ नहीं आया तो पहले के दो क्वेश्चन देख लेना, इसके बाद इसको करना आपका आ जाएगा। समझ में आ रही है चीजें ना? देखो इसमें अगर मैं और टाइम लगाऊं आपको पूरा कराऊं तो इससे बेटर ये है कि आप दो क्वेश्चंस खुद से मतलब रिवाइज कर लेना और इसको क्वेश्चन को खुद से कर लेना। सॉल्यूशन तो वैसे भी मैंने दे ही दिया, समझने वाले बच्चे इसको भी समझ गए होंगे, ठीक है ना? क्लियर हो रही है चीजें, बढ़े आगे।
आ जाओ, क्या कह रहा है, pass and fail. A student score 32% marks and failed by 6 marks. If he had scored 36% then he would have passed by 2 marks. ये देखो हमारे स्कूल में हुआ है, ये आपके स्कूलों में भी हुआ ही होगा। जब आपका पेपर हुआ है, आपके मार्क्स आए, ये देखो यहाँ पे ऐसा होता है, ये फे, ये जीरो है और ये मैक्सिमम है, यहाँ पे जीरो मार्क्स हैं और यहाँ पे कितना है, जितने मार्क्स का पेपर था उतना था। तो यहाँ पे होते हो तुम, बस इसके इस वाली लाइन के बाद आप पास होने शुरू हो जाओगे, कितने भी मार्क्स लिए पास हो रहा होगे, और इसके नीचे लाओगे तो आप फेल रहोगे। <clears throat> ठीक है, ऐसे ही तो होता है। अब क्या कहा गया कि एक स्टूडेंट ने 32% मार्क्स स्कोर किए, तो ये कहीं पे यहाँ पे करता होगा ना, तो 32% में अगर वो 6 मार्क्स लिया था, 32% में 6 मार्क्स और लिया था, तो वो यहाँ पे एग्जैक्टली यहाँ पे होता, ठीक है, एग्जैक्टली यहाँ पे होता, ठीक है। और अगर वो 36% मार्क्स लेके आया है, 36% मार्क्स लेके आया है, तो वो उसने कितने मार्क्स एक्स्ट्रा स्कोर किए हैं, 2 मार्क्स एक्स्ट्रा स्कोर किए हैं। तो 36% में से 2 माइनस कर दूँगा तो मैं एग्जैक्टली पहुँच जाऊँगा जहाँ पे पास होना था। इतना शानदार तरीका सिखाऊँगा ना इसमें, तुम तुम ना मजा आ जाएगा तुम्हें, ठीक है। एक तो पहले ना इसको ना वो कर लेते हैं, इसको करते हैं कैसे, एक्स लेके करते हैं पहले, और फिर देखना ओरली कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। मैंने ले लिया कि हमारे पास टोटल मार्क्स थे एक्स, या फिर मैं बोलता हूँ मैक्सिमम मार्क्स का पेपर था एक्स, एक्स मार्क्स का पेपर था, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स स्कोर्ड या फिर मैक्सिमम मार्क्स उसमें एक्स ले सकते थे, ठीक है। तो क्या हुआ कि जब वो 32%, तो 32% ऑफ एक्स जब लेके आया तो वो फेल हो गया था 6 मार्क्स से, ठीक है। तो 32% ऑफ एक्स जब लेके आया मार्क्स, उसमें अगर मैं 6 मार्क्स ऐड कर दूँ तो पास हो जाएगा वो, मतलब जितने पे पास एग्जैक्टली पास हो सकता था उतने मार्क्स लिया था ना वो, है ना। तो 32% ऑफ एक्स प्लस 6, जब वो 36% मार्क्स लेके आया, 36% ऑफ एक्स जब लेके आया तो वो पासिंग मार्क्स से 2 मार्क्स ऊपर आ गया, पासिंग मार्क्स से 2 मार्क्स ऊपर आ गया, है ना। तो मैं 36% जितने मार्क्स थे अगर उसमें से 2 मार्क्स माइनस कर दूँ तो वो वहीं पे पहुंचेगा ना जहाँ पे वो एग्जैक्टली पास होता, है ना। तो बस उन दोनों को इक्वेट कर दी वैल्यू। यहाँ पे 32% में 6 मार्क्स ऐड करके वहाँ पे पहुँचता जहाँ पे वो एग्जैक्टली पास होता, और 36% में वो वहाँ पहुँचता जहाँ पे वो एग्जैक्टली पास होता। तो बस 32% को करेंगे, 32% ऑफ एक्स प्लस एक्स, इसको इस 36% ऑफ एक्स माइनस का 2, ठीक है, तो अब करते हैं इसको थर्टी टू, इसको इधर लेके जाएंगे तो फोर एक्स अपॉन हंड्रेड, ये देखो ना, इसको मैं इधर लेके चला गया है ना, थर्टी टू एक्स है, thirty two x upon hundred है, thirty six x upon hundred है, तो thirty six x upon hundred में से thirty two x upon hundred मैंने माइनस किया और इसको इधर लेके आया तो ये एट वैल्यू आ गई है ना। तो एक्स की वैल्यू किस तरह कैसे करेंगे, x equals to eight into hundred upon four, four से टू गया, टोटल मार्क्स वो उसमें कितना लेके आता, दो सौ लेके आता। क्या यहां तक किसी भी बच्चे को डाउट है? बताओ, क्या यहां तक किसी भी बच्चे को डाउट है? मतलब वो पेपर दो सौ मार्क्स का था, ठीक है जी। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, what is the passing marks. तो अब बस कहीं पे भी, चाहे तो इस वाली इक्वेशन में x की वैल्यू लिख, लिख के कर लो, थर्टी टू परसेंट लेके आता वो दो सौ में से, तो छह मार्क्स एक्स्ट्रा लिया आता तो पास हो जाता। तो thirty two percent of x plus six equals to passing marks हैं, तो thirty two percent of x plus, sorry of x की जगह तो टू, दो सौ की वैल्यू लिख दूं, दो सौ प्लस सिक्स, तो ये आएगा, ये कितनी वैल्यू आएगी, sixty four plus six seventy, seventy marks आ गए इसके। क्या किसी भी बच्चे को समझ में आई नहीं आई बात? ये डाउट है इस चीज में तो बताओ, डाउट है इस चीज में, डाउट है इस चीज में बताओ, समझ में आ गई ना बात? बोलो आया ना, बताओ। बस इस क्वेश्चन को अगर समझ में आ गई ना तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तुम अगर एक चीज देखोगे, जब ये यहां पे, अब ये मेंटोस जिंदगी वाला सवाल है, ठीक है, तरीका समझना मेंटोस कैसे है ये, समझते रहना, मजा आ जाएगा। ये मैंने बोल दिया पूरा पेपर है, यहां पे वो जीरो मार्क्स लेके आता, ठीक है, यहां पे लेके आता वो मैक्सिमम मार्क्स, यहां पे वो एग्जैक्टली कहीं पे यहाँ पे गिरता ना तो सिर्फ और सिर्फ पास होता वो, है ना, यहाँ पे कहीं, कहीं, कहीं गिरता तो पास होता, तो यहाँ पे इसके राइट हैंड साइड में गिरेगा तो पास होता रहेगा, इसके लेफ्ट हैंड साइड में गिरेगा तो फेल होता रहेगा। मतलब कि फ्रॉम मूविंग ऑनवर्ड्स यहां से यहां तक वो पास होगा, ठीक है। तो एक चीज बताना कि वो बत्तीस परसेंट लेके आया तो फेल हुआ, और जब छत्तीस परसेंट लेके आया तो पास हुआ, तो पास हुआ। तो इन दोनों के बीच में कितनी परसेंटेज का गैप है बताओ, इन दोनों के बीच में कितने परसेंटेज का गैप है? चार परसेंट का गैप है, ठीक हो गया। बत्तीस परसेंट लेके आया तो पास हुआ, सॉरी बत्तीस परसेंट लेके आया तो फेल हुआ, और छत्तीस परसेंट लेके आया तो पास हुआ। इन दोनों के बीच में कितने परसेंट का गैप है? चार परसेंट का गैप है।
ठीक है जी। अब मैं अगर आपसे बोलूं कि यहां पे ये माइनस सिक्स लेके आया था और यहां पे ये प्लस टू लेके आया था, minus six plus two, minus six plus two, तो इन दोनों के बीच में कितने का गैप है? इन दोनों के बीच में कितने का गैप है बताओ? इन दोनों के बीच में कितने का गैप है? आप बोलोगे कि सर आठ का गैप है, लेकिन एक बच्चा ना, मतलब मैं बोलूंगा सौ में से एक बच्चा बोलेगा आठ का गैप है, लेकिन सौ में से निन्यानवे बच्चे बोलेंगे sir minus six plus two तो चार नहीं देगा, और वो भी माइनस का चार। ठीक है, अभी एक बार सुनो फिर मैं उसको समझाऊंगा। ठीक है, तो ये आठ है, चलो उसको समझा ही देता हूं। तुमने वो तो पढ़ी होगी ना, इंटीजर्स पढ़े, नंबर लाइन, ये जीरो होता है, ये वन होता है, ये वन होता है, ये टू होता है, ये थ्री होता है, ये फोर होता है एंड ये प्लस इन्फिनिटी। ये आपने सुना है ना, ये वन होता है, ये माइनस टू होता है, ये माइनस थ्री होता है एंड ये माइनस का इन्फिनिटी। अब एक चीज मुझे बताना, मैं गैप्स ढूंढ रहा हूं बस, कि अगर मैं पूछूं कि माइनस टू से प्लस फोर तक जाना है मुझे, तो कितनी बार जाना पड़ेगा, कितने कितने नंबर्स मुझे ऐड करने पड़ेंगे? One two three four five six, है ना। मुझे यहां से यहां जाना है, इन दोनों के बीच में गैप ढूंढ रहा हूं मैं, गैप, मैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन नहीं कर रहा, गैप ढूंढ रहा हूं। मान के चलो तुम माइनस टू पे तुम हो, लिफ्ट लिफ्ट का वो मान लें, लिफ्ट मान लें हम कि हमारे जैसे आ, किसी भी बिल्डिंग में होती है ना, लिफ्ट होती है, ये ग्राउंड फ्लोर हो गया जीरो, ये one floor, two floor, three floor, five floor, fifth floor, ये basement minus one, basement minus two, minus three, basement minus four. ठीक है, तुम्हारे को माइनस टू से, बेसमेंट माइनस टू से तुम्हारे को फोर्थ फ्लोर पे जाना है, तो बताओ एक फ्लोर ये चढ़ोगे माइनस टू से माइनस वन, माइनस वन से जीरो चढ़ोगे, एक दो, जीरो से वन चढ़ोगे, तीन चार पांच छह, छह फ्लोर चढ़ रहे हो ना तुम, बोलो हाँ या ना, छह फ्लोर चढ़ रहे हो ना, गैप एक दो तीन चार पांच छह, छह फ्लोर चढ़ रहे हो। या फिर तुम अगर तुम गणित में प्लस माइनस करोगे कि माइनस टू पे मैं था, प्लस फोर पे मुझे जाना है, तो मैंने सिर्फ और सिर्फ दो फ्लोर चढ़े, ऐसा तो नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो रहा ना। मैं गैप की बात कर रहा हूं, कितने गैप पे है, समझ में आ गया ना डिफरेंस में कि प्लस माइनस कब करते हैं और गैप कब ढूंढते हैं। तो वही मैं कह रहा हूं कि वो बंदा माइनस सिक्स पे था, माइनस सिक्स के मार्क्स पे था, और उसे प्लस टू तक पहुंचना है, प्लस टू तक पहुंचना है। इसको इस तरीके से, अब वैसे तो आपको लिफ्ट वाले उससे समझ में आ गया होगा, मैं कहता हूं कि तुम्हारे पे तैंतीस मार्क्स पे तुम पास होते, एग्जांपल बोल रहा हूं फिर बच्चा कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि तैंतीस मार्क्स पे तुम पास हो जाते, तुम्हारे मार्क्स आए अट्ठाईस और एक तुम्हारे दोस्त के मार्क्स आए हैं पैंतीस, तो तुम दोनों के बीच में कितने का गैप है? यहाँ पे उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस और चौंतीस का। तो कितने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, सॉरी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात का गैप है ना, सात का गैप है ना। ये तो नहीं कि इन दोनों को माइनस करने लग जाओगे, वो प्लस टू पे बैठा है और तुम माइनस फाइव पे बैठे हो, माइनस फाइव प्लस टू करके माइनस, माइनस थ्री लाओगे कि सेवन लेके आओगे? समझ में आ गई बात? बस वही है, लिफ्ट वाले दिमाग से आपका ज्यादा अच्छे से रहेगा। वैसे प्लस टू माइनस टू भी कर सकते हो। तो इन दोनों के गैप में कितने, इन दोनों के बीच में गैप कितना है? एट का है ना, एट मार्क्स का गैप है। तो फोर परसेंटेज में देखूँ तो फोर परसेंट का गैप है, मार्क्स में देखूँ तो एट मार्क्स का गैप है। तो one percent equals to two marks, सौ परसेंट इक्वल्स टू दो सौ मार्क्स। खत्म। इतना सा सवाल था, सिर्फ ओरली सवाल था ये। यहाँ पे जो तुम्हारे को बड़ी बड़ी इक्वेशन दिखेंगी कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ दिमाग से खेलना है। समझ में आ रही है चीजें? कोई दिक्कत कोई परेशानी है? बहुत अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करी है। अगर जिस भी बच्चे को समझ नहीं आया है हल्का सा रिवाइंड कर लेना इस क्वेश्चन को, ठीक है। जो दो एग्जाम्पल्स मैंने समझाए हैं उसे समझना, उसके बाद ये क्वेश्चन पक्का समझ में आएगा। और इस क्वेश्चन को देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व कराऊँगा अगर ये हुआ तो, ठीक है। क्या कह रहा है? In an examination Anita scored 31% marks and failed by 16 marks, और सुनीता ने स्कोर किया 40% मार्क्स और वो 56 मार्क्स से पास हो गई, ठीक है। अनीता ने स्कोर किया था 31% मार्क्स और वो फेल हुई है 16 मार्क्स से, और सुनीता है एक, सुनीता ने 40% मार्क्स स्कोर किए थे और वो पास हुई है 56 मार्क्स से, ठीक है ना, 56 मार्क्स से, ठीक है। तो बताओ इन दोनों के बीच में कितने मार्क्स का गैप है? इन दोनों को डायरेक्टली ऐड कर दो, 56 प्लस 16, अच्छा अच्छा 12 और 2 70, 72 मार्क्स का गैप है। और इन दोनों के बीच में कितनी परसेंटेज का गैप है? इन दोनों के बीच में कितने परसेंटेज का गैप है? 9% का। तो 1% की वैल्यू कितनी हो गई तुम्हारे पास? 8 मार्क्स। 100% की वैल्यू कितनी हो गई तुम्हारे पास? 800 मार्क्स। तो वो पेपर 800 मार्क्स का था, वो पेपर 800 मार्क्स का था। अब पूछा कितने परसेंट पर, कितने परसेंट मार्क्स चाहिए कि वो पास हो जाए, तो 800 मार्क्स में से इकतीस मार्क्स, इकतीस परसेंट लाओगे तो 16 ऐड कर देना, ठीक है, और 40% निकालोगे तो 56 माइनस कर देना। तो मैं क्या करता हूँ, 31 निकाल लेता हूँ इसका, आ, इसका कितना निकलेगा तुम्हारा 100%, 1% की वैल्यू 8 है, तो 31 इंटू एट करोगे तो 248, तो 248 प्लस का 16, 248 प्लस का 16, 8 8 16, 16 में से 2 गए 14, ठीक है, और चार दो छह, दो सौ छप्पन, टू सिक्सटी फोर। ये क्या आंसर कुछ भी लिखा हुआ है वो, अच्छा लिखा हुआ है लेकिन ऑप्शंस बहुत बदले दिए हुए हैं। ठीक है, two sixty four is the right answer. क्या हर एक बच्चे को समझ में आई बात? कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बताओ, बता दीजिए जल्दी। हम्म, क्लियर हो रही हैं चीजें? बढ़िया, आ गया। अब आ जाओ, मिसलेनियस शुरू हो गए। देखो कितने सारे टाइप्स हमने कर दिए हैं आपको पूरे यूट्यूब पे इतने सीक्वेंस के साथ कहीं पे भी आपको चैप्टर नहीं मिलने वाला। कोई भी चैप्टर बोलूँगा मैं, अभी तो दूसरा ही चैप्टर चल रहा है हमारा, और कितने एफर्ट्स हमने लगा लिए हैं, कितने क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं, कितने कॉन्सेप्ट्स हमने समझ लिए हैं। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूं आप लोग इस चैनल के ऊपर अगर पहली बार आए हैं तो do subscribe this channel. And हर एक स्टूडेंट को मैं बोलना चाहूंगा यहाँ पे Safal 2.0 में हम best of the best quality content देने की कोशिश कर रहे हैं आप सभी को। तो आप लोग बस रेगुलर रहें सेशंस के अंदर, थोड़ा सा एफर्ट्स आपको मारने पड़ेंगे। I know कि अभी आपके पास बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन आप लोगों को अभी एफर्ट्स मारने ही पड़ेंगे, उसके पास कोई ऑप्शन है ही नहीं आपके पास, ठीक है ना। चलिए अब ये वाला क्वेश्चन करो miscellaneous. Rohit received 74 marks in mathematics, बासठ marks in English, 70 in science. What should be her, Rohit क्या हिज होगा ना फिर, in social science so that 68%। ठीक है, आसान क्वेश्चन है यार ये। Mathematics में 74 मार्क्स हैं, इंग्लिश में बासठ मार्क्स हैं, साइंस में, साइंस में कितने हैं, 70 मार्क्स हैं, और, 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 और क्या है, सोशल साइंस में तुम्हें पता नहीं, सोशल साइंस में तुम्हें पता नहीं, ठीक है। तो मैं कहता हूं कि हर एक पेपर को मैंने मान लिया 100, ठीक है, 100 मार्क्स का पेपर था, ये वाला 100 का था, ये वाला भी 100 का था, ये वाला भी 100 का था, ये वाला भी 100 का था। तो कितने मार्क्स हुए टोटल? 400 मार्क्स, ठीक है। और 400 मार्क्स में ना उसने 68% स्कोर किया है, 68%। तो कितना परसेंट उसने सारों में स्कोर किया होगा? 68% ऑफ 400, 68% ऑफ 400 निकालना है, ठीक है। तो ये जीरो से काटेंगे, जीरो से काटेंगे, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सेवन। तो उसने स्कोर किए होंगे in total 272 marks, in total 272 marks. और इन दोनों में, इन तीनों में मिला के कितने किए हैं उसने? सात सात चौदह, एक सौ चालीस, और साठ, दो सौ, दो सौ और चार, दो सौ छह, दो सौ छह स्कोर किया है। तो यहाँ पे बस तुम्हारे को करने थे 272 और यहाँ इन तीनों को मिला के 206 हैं, तो 272 में से दो छह माइनस करोगे तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, छप्पन नहीं छियासठ, ठीक है, छियासठ वैल्यू आ जाएगी, 66, ठीक है, 66 is the right answer. क्या इसमें कोई बड़ी बात है? ये तो स्कूल में करते रहते हो यार, जब भी अपने आप परसेंटेज निकालनी होती है, क्लास ट्वेल्थ की परसेंटेज, क्लास टेंथ की परसेंटेज, इलेवेंथ में कितने मार्क्स से फेल हुए हो, सारी चीजें ऐसी तरीके से तो करते हैं, इसमें कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी है, है नहीं, आसान ही है चीजें। देखो क्या कह रहा है, Anuja owns 62 two by three percent of a property. If 30% of the property that she owns is worth rupees इतना, then 45% of the property is how much? Anuja कोई एक महिला है के पास एक संपत्ति है जिसका छियासठ से ही दो बटा तीन प्रतिशत हिस्सा है। अच्छा, ओन्स सिक्स, अच्छा किसी एक प्रॉपर्टी की, किसी एक प्रॉपर्टी को अनुजा छियासठ से ही दो बटा तीन प्रतिशत हिस्सा ओन करती है, ठीक है। समझो चीज को कि ये पूरी प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, ये पूरी प्रॉपर्टी आपकी, और इसमें क्या हुआ कि तीन पार्ट्स हैं इसके, ठीक है, तीन पार्ट्स हैं। क्यों करे तीन पार्ट्स अभी बताता हूं, क्योंकि तुम्हारे को पता होना चाहिए कि 66 टू बाय थ्री परसेंट को हम लिखते हैं 66.66% और 66.66% की वैल्यू को हम बोलते हैं वन बाय थ्री। मतलब कि अगर तीन भाई हैं ना, तीन भाई हैं तो एक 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 हिस्सा सबको मिलेगा, ठीक है ना, एक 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 हिस्सा सबको मिलेगा। अब क्या होता है ना कि अनुजा ना इसका ना तीन दो पार्ट्स ओन करती है, इस प्रॉपर्टी के दो पार्ट्स ओन करती है, ठीक है, इस प्रॉपर्टी के दो पार्ट्स ओन करती है, या फिर इसको ऐसे ही लेने देता हूं, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट अनुजा का है और ये वाला पार्ट किसी और का है, ये वाला पार्ट किसी और का है, ठीक है। अब क्या कहा उसने, 66.66% करती है, one third of the property own by Anuja that she own, है ना, मतलब मान के चलो कि ये प्रॉपर्टी एक्स है, है ना, उसका टू बाय थर्ड पार्ट अनुजा पे है, तो ये अनुजा की एज अ होल प्रॉपर्टी है ना, अनुजा की तो खुद की प्रॉपर्टी, अगर उस पूरी प्रॉपर्टी को छोड़ो, लेकिन अनुजा की खुद की प्रॉपर्टी कितनी है, एक्स का टू बाय थ्री, पूरी प्रॉपर्टी मैंने ले ली, एक्स पर एक्स है, और अनुजा की प्रॉपर्टी कितनी है? टू बाय थ्री है। उसका तीस परसेंट जो अनुजा के पास है ना, उसका तीस परसेंट बोला है, ठीक है। अनुजा के पास कितनी है? एक्स जो टोटल प्रॉपर्टी है उसका दो बटा तीन, उसका तीस परसेंट मतलब एक बटा तीन, उसका एक बटा तीन की कीमत है एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार। क्या आप सभी को समझ में आया? बहुत आसान तरीके से क्वेश्चन करा दिया मैंने। मान के चलो एक पूरा पिज्जा है, एक पूरा पिज्जा है, तीन पार्ट्स हैं उसके, ठीक है, तीन पार्ट्स हैं उसके एक पूरे पिज्जा के, दो पार्ट्स अनुजा के हैं, उसने पैसा उतना दिया था, ठीक है, दो पार्ट्स अनुजा के हैं। तो अनुजा का इन टोटल अगर मैं देखूँगा तो कितना पूरा पिज्जा है उसका, उसके दो पार्ट्स है ना, तो वो अपने घर सिर्फ दो पार्ट्स लेके आएगी, ठीक है। तो इन टोटल जो अनुजा का है वो इतना है, इन टोटल जो अनुजा का है वो इतना है, और जो वो अपने पास घर लेके आई वो इतना है, उसका तीस परसेंट कितना होगा? एक बटा तीस, सॉरी तीस परसेंट होगा तीन बटा दस, तीस परसेंट होगा तीन बटा दस, उसका तीस परसेंट कितना होगा? तीन बटा दस ये होगा। और उसकी कीमत है जो घर लेके आई पिज्जा, उसका तीस परसेंट की कीमत एक लाख पच्चीस हजार, बहुत महँगा पिज्जा खा रही है वो। जो घर लेके आई है पिज्जा उसका तीस परसेंट की वैल्यू है एक लाख पच्चीस हजार, ठीक है। तो ये इससे कटा, ये इससे कटा, और x की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास सिक्स ट्वेंटी फाइव। वो पिज्जा है छह लाख पच्चीस हजार का टोटल, वो पिज्जा है छह लाख पच्चीस हजार का। लेकिन उसने क्वेश्चन में बोला कि उस पिज्जा की ना पैंतालीस परसेंट वैल्यू बता दो मुझे, उस पिज्जा की पैंतालीस परसेंट वैल्यू बता दो। तो बस छह लाख पच्चीस हजार की पैंतालीस निकालनी है तुम्हें, फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ छह लाख पच्चीस हजार, ठीक है। तो forty five percent of six twenty five thousand, इससे ये कटेगा, इससे ये कटेगा, ठीक है। Forty five into six twenty five करोगे, six twenty five into forty five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेल्व, थर्टी वन, ठीक है। इसकी वैल्यू अगर करूँगा तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर टू ज़ा एट, नाइन, टेन, ये ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, ये है पाँच, ये दो, ये एक, ये आठ, ये दो, two three one, sorry two eight one two five. Option C is the right answer, option C is the right answer to this question. क्या आप सभी को समझ में आई बात? बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, जल्दी बता दो जल्दी से, क्लियर होनी है चीजें, कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बताओ।
ठीक है, in a zoo, in a zoo there are rabbits and pigeons. If ये देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं कहता हूं कि रैबिट्स के चार लेग्स हैं और पिजन्स के कितने होंगे, दो लेग्स होंगे। एक्स लेके भी कर सकते हो, नहीं तो इसको कर सकते हो। If the head counts are दो सौ दस, ठीक है, तो हेड काउंट्स हैं दो सौ दस, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, मैंने ले लिया रैबिट्स हैं एक्स और पिजन्स ले ली मैंने वाई, उनकी दो सौ दस वैल्यू है, ठीक है। If the legs are counted चार सौ अस्सी, तो फोर एक्स प्लस का two y is equals to आठ सौ बीस, आठ सौ बीस। तो बस इसको करना था तुम्हारे को, साइमल्टेनियस इक्वेशन बन गई। ये कितना आ गया, फोर एक्स प्लस का four y is equals to four two ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, जीरो, और ये कितना है, फोर एक्स है प्लस का टू वाई है इज इक्वल्स टू आठ सौ बीस है। ये काटेंगे, ये वाली वैल्यू आ जाएगी two y is equals to, ये चालीस आएगी, ये साठ आएगी, सॉरी ये सिक्सटी आएगी, वाई की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास थर्टी। लिख दूं क्या, एक्स को हमने लिया था रैबिट्स और वाई को लिया था हमने पिजन्स, है ना। तो हमारे पास पिजन्स आ गए तीस, तो हाउ मेनी वो, तो पिजन्स ही पूछा था उसने, पिजन्स ही पूछा था उसने, है ना बच्चे, समझ में आई बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी? ठीक है, चलो, है ना बच्चों, ये सारे क्वेश्चंस हो गए। सो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने एक बहुत ही लंबा सफर परसेंटेज का समाप्त किया है। अभी हर एक स्टूडेंट से मेरी यही दरख्वास्त है कि आप लोग बिल्कुल धैर्य के साथ इन सारे के सारे सेशंस को देखिएगा, है ना। बहुत ही मन के साथ इन सेशंस को बनाया गया है, आप सभी के सामने परोसा गया है और हम बहुत ही मेहनत कर रहे हैं आप सभी के CUET 2024 के लिए, और वी आर एक्सपेक्टिंग कि आप लोग भी हमारा साथ देंगे, क्योंकि देखो हमारा एक्सपीरियंस, आपका जज्बा, मेहनत करने का जज्बा अगर साथ मिल बैठेगा ना, तो सही बता रहा हूं, इंडिया के जितने भी बेस्ट कॉलेजेस हैं वो आपका वेट कर रहे होंगे। आप उन कॉलेजेस में जाने का वेट नहीं कर रहे, वो आपका वेट करेंगे कि इतनी ज्यादा उम्दा मेहनत जिस भी स्टूडेंट ने कर रखी है वो वहां तक पहुंचेगा, ऑब्वियसली पहुंचेगा, है ना। सो स्टूडेंट्स, हर एक स्टूडेंट को मैं बोलूंगा, जिस भी बच्चे को ऐसा लगता है कि ये सेशंस थोड़े से लंबे हो रहे हैं, मैं उन सारे स्टूडेंट्स को कहूंगा कि आप लोग थोड़ा सा संयम रखें, आप लोग थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा कर लें, लेकिन आप लोगों को मज़ा बहुत ज़्यादा आएगा। कर लें, इसका मतलब ये है कि आप लोगों करेंगे तो एक तरीके से इन्वेस्टमेंट ही है, है ना। मेहनत करें, साथ मिलके हम लोग रेगुलरली यहाँ पे सेशंस लेते रहेंगे, साथ काम करेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, सो आई होप मैं आप सभी को चीज़ों को समझा पाया, करा पाया, एंड आगे आने वाले जो चैप्टर्स हैं उनमें भी हम बहुत ही शानदार तरीके से मेहनत करते रहेंगे और चीज़ों को सीखते रहेंगे। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, है ना। ये वाला एटीट्यूड हमारा होना चाहिए और हम आगे बढ़ते ही रहेंगे। So students, that's all for today in this session. I hope मैं वरुण गोयल आप सभी को कुछ अच्छा पढ़ा पाया। So that's all for today. Varun Goyal signing off. जय हिंद।